यानी यहाँ पे शीशा लगा है तो इमेज यहाँ पे देखो इसकी भाई ऐसे ही तो तिरछी होके बनेगी। अब ऐसी थोड़ा ना बनेगी, ऐसे बनेगी क्या? बाबूराव का स्टाइल है, ऐसा थोड़ा ना बनेगा बच्चा पार्टी, ऐसा थोड़ा झुकेगी, ऐसे ही झुकेगी। तो वही चीज है भाई, इमेज बनाना ये आपका एक्सपीरियंस है, इमेज बनाना ये आपकी फीलिंग है, इमेज को आपको बनाना है। एफ एक्स इक्वल टू क्या, ई की पावर एक्स। अब देखो हो क्या रहा है, एफ एक्स की जगह एक तरह से बेटा क्या हो रहा है, माइनस एफ एक्स लग रहा है, ठीक है। तो देखो यार इसको आप ऐसे ही रीड करते हो कि माइनस एफ एक्स, ओते सर ओते सर ओते सर ओते सर। हाँ बेटा, reflect the remaining graph about Y axis. Y axis के अबाउट क्यों लिया है? क्योंकि गड़बड़ एक्स में हुई है। अब देख लो भाई, या तो आप अंग्रेजी में पढ़ लो या फिर हिंदी में येलो में पढ़ लो।
हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप एकदम मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे। तो आज मैं फिर से आपका बहुत ज्यादा स्वागत करता हूं रफ्तार के एकदम न्यू लेक्चर में, relation and function के लेक्चर नंबर एट में। तो देखते हैं कि आज क्या है हमारे पिटारे में। आज हमारे पिटारे में है Important Graphs जो आपको याद करने हैं, इसके अलावा कोई चारा नहीं है। उसके बाद में Transformation of Graphs पढ़ेंगे। देखना भाई ये बहुत काम आता है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये बच्चों पूरी की पूरी Maths में काम आएगा। ये भाई साहब जरूर सीखना है, मस्ट लर्न, ये आपको जरूर सीखना है। यहाँ लर्न का मतलब क्या है भाई साहब? सीखना है। और देख लो जो लास्ट चीज है जो हम लोग सबसे पहले करने वाले हैं बच्चा पार्टी, वो है होमवर्क डिस्कशन। और साथ में हाँ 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 सब बोल चुका हूं। तो देखो बच्चा पार्टी क्या है, सबसे पहली चीज देखते हैं। ये बच्चा मैंने होमवर्क में क्वेश्चन दिया था, ये देखो भाई क्वाड्रेटिक अपॉन क्वाड्रेटिक है। कितने लोगों ने कर लिया है, कितने लोगों ने कर लिया है, जल्दी से कमेंट कर दो जय बाबा की जितने लोगों ने कर लिया है। अब यहां पे बच्चा पार्टी ध्यान दो, यही जो भाई है इसको हम लोग मान लेते हैं y, तो y क्या हो जाएगा, y हो जाएगा बच्चा party x square minus x plus two और डिवाइडेड बाई हो जाएगा बच्चा party x square plus x plus one. ठीक है सर। अब देखो बच्चा पार्टी, इसको y मानने के बाद हम लोग का नेक्स्ट स्टेप क्या होता था, जल्दी बता दो, जल्दी बता दो। नेक्स्ट स्टेप होता था बच्चा पार्टी हमारा y, हम लोग यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करते थे, तो यह आ जाएगा yx स्क्वायर प्लस आ जाएगा बच्चा पार्टी yx प्लस कितना आ जाएगा बच्चा party y, and this will equal to x square minus x plus कितना हो जाएगा बच्चा पार्टी टू। हाँ सर, और बताइए सर, मैंने कहा देखिए सर इन दोनों को आप जरा साथ में लीजिए, जैसे इन दोनों को साथ में लोगे तो देखो एक्स स्क्वायर और इसका कोफिशिएंट क्या बन जाएगा y माइनस वन। ठीक है सर, जैसे आप इन दोनों को साथ में लेंगे, क्या ये आपको दिख रहे हैं स्क्रीन में? देखो हाँ दिख रहे हैं। तो जैसे बच्चा पार्टी इनको साथ में लेंगे तो ये बन जाएगा y plus one into x और साथ में जो तीसरा है ये आ जाएगा बच्चा party y minus two equal to zero. और साथ में इसी के साथ आपको सफलता मिल गई है किसमें, आपको x स्क्वायर में बच्चा पार्टी क्वाड्रेटिक मिल गया है। जैसा मैंने पिछले टर्न को एंड किया था, इसको लेते हैं a, इसको लेते हैं b और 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 इसको लेते हैं बच्चा पार्टी c। ठीक है सर, अब जरा एक चीज बताओ, इसके बाद मैंने क्या बोला था, मैंने इसके बाद बच्चा पार्टी ये बोला था आपसे, ये बोला था कि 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 ये जो d होता है वो देखो greater than equal to zero होता है।
एकदम सही। अब एक चीज देखो बच्चा पार्टी, d क्या होता है, b square minus four A C, तो ये आ जाएगा b स्क्वायर मतलब y प्लस वन का whole square minus four times y minus one into हो जाएगा y minus two greater than equal to zero. हाँ सर, हाँ सर, सर कैमरे में रहो, कहाँ जा रहे हो? अरे ऐसे ही यार, ऐसे ही थोड़ा हिलने डुलने का मन करता है। अब यहाँ पे भाई ध्यान दो, अब जैसे बच्चा पार्टी इसका स्क्वायर करेगा ये आ जाएगा y प्लस वन का होल स्क्वायर हो जाएगा y स्क्वायर प्लस आ जाएगा टू वाई, बिल्कुल जोश में रहना, एकदम जोश में रहना, प्लस आ जाएगा वन और ये बच्चा आ जाएगा minus four times y square minus three y और plus two greater than equal to zero. शायद यही आएगा, शायद यही आएगा भाई। आ जाएगा y square minus three y plus two, एकदम सही, माइनस फोर टाइम्स, जरा चेक कर लो कोई कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। हाँ बेटा, अब देखो बच्चा बाटे नेक्स्ट स्टेप क्या है, जैसे सिंप्लीफाई करेगा ये आ जाएगा माइनस थ्री वाई स्क्वायर, एकदम सही, ट्वेल्व वाई, ये आ जाएगा बच्चा पार्टी फोर्टीन वाई, एकदम सही, और ये आ जाएगा minus eight plus seven minus seven greater than equal to zero. तो ये इनइक्वालिटी कैसे सॉल्व करते हैं हम लोग, कौन से बाबा को बुलाएंगे आप सबको पता है, हाँ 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 हाँ, उनका नाम है वेबी बाबा। वेरी गुड बच्चा पार्टी। तो जैसे वेबी बाबा को आप सॉल्व करने जाओगे तो आप माइनस से मल्टीप्लाई कराओगे, तो जैसे माइनस से मल्टीप्लाई कराएगा साइन भी पलट जाएगा। हाँ सर, नेक्स्ट स्टेप क्या, इसी को फैक्टराइज आपको करना है। क्या आप इसको फैक्टराइज करने को तैयार हैं? चलो सर इसको फैक्टराइज करते हैं। तो देखो कैसे फैक्टराइज करेंगे, बिल्कुल यहाँ पे देख लो, इसके रूट्स निकाल लेते हैं बच्चा पार्टी। तो इसके रूट्स क्या आ जाएंगे, सबको पता है बच्चा पार्टी। ये हमने क्या सिलेक्ट कर लिया, हमें समझ में नहीं आ रहा है। अरे भाई साहब ये तो टिमटिमा रहा है, रुको जरा, हट गया, हाँ हट गया। चलो भाई, तो देखो हम लोग क्या कर रहे हैं भाई, इसको देखो हम लोग रूट्स निकालने जा रहे हैं। तो देखो y का वैल्यू कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा बच्चा party minus of b plus minus under root of b square, मतलब इसका स्क्वायर कितना आ जाएगा बच्चा पार्टी, इसका स्क्वायर आ जाएगा 196, एकदम सही, minus twenty eight minus fifty six minus eighty four. अरे सर ये तो बहुत गंदा आ रहा है। हाँ भाई बहुत ज्यादा गंदा आ रहा है, यही आ रहा है, जरा सब लोग चेक कर लो, हमें तो आंसर तक याद नहीं है और ना हमें आंसर याद करने की जरूरत है। तो भाई साहब देख लो 196 माइनस आ रहा है 84, ये हाँ सर हाँ सर हाँ सर। अब देखो भाई जैसे इसको आप और सिंप्लीफाई करोगे तो देखो भाई y का वैल्यू कितना आ जाएगा, y आ जाएगा बेटा 14 प्लस माइनस, ठीक है सर, और ये कितना है, ये आ रहा है सर रूट ऑफ 112, हाँ सर हाँ बेटा रूट ऑफ 112 ये आ रहा है डिवाइडेड बाई 6। अरे सर इसे तो फैक्टराइज करने में सर ऐसी की तैसी हो जाएगी। नहीं बेटा बिल्कुल टेंशन मत लेना, ठीक है ना। तो देखो जैसे इसको आप फैक्टराइज करोगे तो देख लो रूट एंड रूट 112 कितना आने वाला है, यहाँ पे चेक कर लो, रूट ऑफ 112 की जो वैल्यू है वो कितने आने वाली है। देखो बेटा कैसे चेक करते हैं, ये आ जाएगा 4 इंटू कितना बचा, इंटू बच्चा 28। क्या मैंने सही किया है? बिल्कुल सही है भाई, 4.28 नहीं लिखा हुआ है, ये मैंने बच्चा पार्टी 4 इंटू ट्वेंटी एट लिखा है। या फिर इसको क्या लिख सकते हो बच्चा पार्टी, 4 इंटू फोर इंटू सेवन, और ये आ जाएगा बच्चा पार्टी four root seven. Oh my god, इतना भयानक। हाँ बेटा इतना भयानक। तो देखो भाई ये आ जाएगा 14 प्लस माइनस, ये आ जाएगा बच्चा party 4 root of seven divided by six. यहां तक क्लियर है बच्चा? अब देखो बच्चा पार्टी, इसके आगे देखो इसको हम फैक्टराइज ही कर रहे हैं, ठीक है। तो इसको फैक्टराइज करना बहुत ज्यादा आसान है, ये सब ऑलरेडी आपको आता है, इतना बेसिक तो आपको सिखाया जा चुका है और इतना बेसिक आप कर भी लेते हो। तो देखो जैसे इसको फैक्टराइज करेगा तो आपको पता है ये आ जाएगा y माइनस कितना आ जाएगा 14 plus 4 root seven divided by six. हाँ बेटा, और ये कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा बेटा y minus 14 minus four root seven divided by six और, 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 और ये आ जाएगा बच्चा लेस देन इक्वल टू 0। हाँ सर, अब जरा नेक्स्ट चीज देखो। हाँ सर नेक्स्ट चीज देखते हैं। अब आपको पता है ये इनइक्वलिटी कैसे सॉल्व होगी, तो देखो भाई y बिलोंग्स टू क्या आ जाएगा बच्चा पार्टी, ये आ जाएगा 14 minus four root seven divided by six. हाँ इसको बेटा आप और सिंप्लीफाई कर सकते हो, ठीक है ना यार, 2 कॉमन लेके कट पुट ये सब भैया आप जान लो, और ये आ जाएगा 14 plus four root seven divided by कितना आ जाएगा 6, ये भी आप जान लो, इसको आप पहचान लो। तो भाई साहब देखो हम लोग यहाँ पे 3 स्टेप कर चुके हैं। जैसे बच्चा पार्टी मैंने जो आपको 3 स्टेप सिखाया था, तो सर बताओ कि 3 स्टेप हमने क्या सिखाया था, क्या सिखाया था, हाँ बता दो। तो भाई साहब पहला स्टेप था कि उसको y एज्यूम करो, दूसरा स्टेप क्या था बच्चा पार्टी कि क्रॉस मल्टीप्लाई करो, तीसरा स्टेप क्या था बच्चा पार्टी क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद क्वाड्रेटिक बनाओ, उसके बाद में क्या था d greater than equal to 0 करो, और ये आंसर आपका आ चुका है। सर इसके बाद वाला होता है अग्नि परीक्षा का स्टेप। हाँ सर अग्नि परीक्षा है इसका नाम, अग्नि परीक्षा से जरूर गुजरना है इसे, अग्नि परीक्षा। हाँ सर अग्नि परीक्षा। चलो बेटा व्हाट इज अग्नि परीक्षा, स्पेलिंग बिल्कुल मस्त लग रहा है, एकदम लाल लाल मैं स्क्रीन में देख रहा हूं। तो देखो भाई जैसे आप इसमें अग्नि परीक्षा देखोगे तो आपको पता है हम लोग क्या करते हैं, हम लोग भाई साहब इसको देखो जीरो के बराबर करते हैं। आप सबको पता है ये जो कोफिशिएंट है एक्स स्क्वायर का, हम लोग पता करते हैं कि ये जीरो कब हो रहा है। तो इसका आंसर आता है भैया y minus one equal to zero का मतलब होता है मेरे क्यूट से बच्चों कि y का वैल्यू कितना हो रहा है 1। एकदम सही, एकदम सही, एकदम सही। अब क्या करते हैं भाई, इसी वन को हम लोग इसके इक्वेट कर देते हैं। याद है तो अभी कमेंट करो कि याद है आपको। अगर ये याद है, कल मैंने ये पूरा प्रोसेस आपको बताया था कि ऐसा कैसे रेंज निकालते हैं, ये सारी चीज मैंने आपको बताई थी और मैंने कहा था ये सब चीजें अपने दिल दिमाग में एकदम छाप लेना। तो जैसे ये करोगे बच्चा पार्टी कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा x square minus x plus two divided by x square minus x plus one. क्या यही आना चाहिए? हम चेक कर लें, बहुत पीछे सॉल्व किया है, माइनस नहीं है बेटा ये प्लस है। हाँ सर चलो अब देख लो भाई साहब, देखो कोई x आता है कि नहीं, सिंप्लीफाई करो तो यह आ जाएगा x square plus x plus one equal to x square minus x plus two. तो आपको पता है देखो भाई कट रहा है, इससे x की वैल्यू कितनी आ रही है, मैंने कहा देखो भाई इससे x की वैल्यू आ रही है हाफ, एकदम सही बात है। तो यानी x की वैल्यू आ रही है, यानी कि फाइनल आंसर क्या होगा बच्चा पार्टी, जब कभी x की वैल्यू आती है तो देखो बच्चा पार्टी फाइनल आंसर जो है वो वही होता है, वही होता है जैसा स्टेप नंबर थ्री में आया होता है। तो देखो इस वाला है भैया, यही आंसर है। तो देख लो मैं इसको काट के यहाँ पे थोड़ा सिंप्लीफाई करके लिखूंगा पीछे। तो देखो भाई क्या आंसर आ रहा है, इसका आंसर आ रहा है seven minus two root seven by three, seven minus two root seven by three से लेके ये आ रहा है भाई साहब seven plus two root seven divided by three. और ये तो भाई साहब जितने लोगों का, जितने लोगों का ये आंसर मैच कर गया है वो लोग तुरंत कमेंट कर दो पिंकी, जल्दी से कमेंट कर दो बच्चा पार्टी पिंकी, जय बाबा की। ठीक है बच्चा पार्टी, चलो अब आता है बच्चा नेक्स्ट सवाल, ये भी आप लोगों ने सब लोगों ने ट्राई किया होगा। ठीक है, मैंने कहा था जो मैं प्रोसेस सिखा रहा हूं उसको दिल दिमाग में एकदम बसा लेना है। अब यहां पे बच्चा पार्टी सब लोग ध्यान दे दो। अब देखो भाई ये क्या दिया है सर, ये क्वाड्रेटिक अपॉन क्वाड्रेटिक दिया है, एकदम सही बच्चा, यानी कि एफ एक्स क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर दो, एक्स स्क्वायर प्लस हो जाएगा एक्स माइनस हो जाएगा बच्चा party two divided by x square plus कितना हो जाएगा, रुक जाओ, हाँ रुक जाओ, एक्स स्क्वायर प्लस हो जाएगा एक्स, एकदम सही। अब यही जो बच्चा पार्टी वैल्यू है ये देखो y से इक्वेट कर दो, हाँ बेटा जैसे भाई साहब इसको देखो आप y से इक्वेट करोगे तो देखो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस आ जाएगा x minus two equal to आ जाएगा वाई एक्स स्क्वायर प्लस आ जाएगा वाई एक्स। हाँ सर बिल्कुल सही। अगला स्टेप क्या है बच्चा पार्टी, अब देखो क्वाड्रेटिक बनाने के लिए मैं इनको साथ में लेके आ रहा हूं, तो ये आ जाएगा one minus y x square, okay sir. उसके बाद क्या आ रहा है बच्चा पार्टी, उसके बाद ये आ रहा है x कॉमन जैसे लोगे तो ये आ जाएगा one minus y into x, एकदम सही, minus y minus two equal to zero. अब देख लो बच्चा पार्टी ये क्या बन चुका है सर, ये बन चुका है क्वाड्रेटिक x में, एकदम सही। तो ये कितना है भाई साहब ए, ये कितना है भाई बी। अब यहां पे मेरे क्यूट से बच्चों, क्यूट से बच्चों बहुत ध्यान से देखना। अब आपको पता है यहां पे हम लोग क्या करते हैं, डी को करते हैं बच्चा party greater than equal to zero. हाँ सर, अब देखो भाई जैसे आप d को greater than equal to zero करोगे तो मैं यहां पे देखो थोड़ा सा ये निब को पतला करके सॉल्व करता हूं।
ये आ जाएगा वन माइनस वाई का होल स्क्वायर, बिल्कुल सही sir, minus four into minus two into one minus y, और ये हो जाएगा भाई greater than equal to zero. और सिंप्लीफाई करो, वाई स्क्वायर माइनस आ जाएगा टू वाई प्लस वन प्लस आ रहा है एट, माइनस आ रहा है eight y greater than equal to zero, एकदम सही। और सॉल्व करो बच्चा party, y square minus ten y और plus nine greater than equal to zero. अब बच्चा पार्टी मेरे ख्याल से इसके आगे आप लोग इसको सॉल्व कर लोगे। तो देखो भाई जैसे आप इसको सॉल्व करोगे तो देखो इस वाले स्टेप में जो y की बच्चा पार्टी रेंज आएगी वो मैं लिख देता हूं, y की रेंज आ जाएगी बच्चा पार्टी y हाँ माइनस नाइन हाँ इंटू वाई हाँ minus one greater than equal to zero, हाँ सर। यानी कि सर अगर आप इसे और सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, यहां पे लिख दे रहा हूं भाई, यानी y बिलोंगिंग टू आ जाएगा बच्चा पार्टी माइनस इंफिनिटी से लेके वन और यूनियन आ जाएगा नाइन से इंफिनिटी। क्या आपको क्लियर है बच्चा पार्टी? जल्दी बता दो, जल्दी बता दो, जल्दी बता दो। मैं एक बार बोर्ड में देख लेता हूं, मैं बार बार वहीं देखता हूं, ठीक लग रहा है, बिल्कुल ठीक लग रहा है। यानी सर इतना करने के बाद हम लोगों का नेक्स्ट स्टेप क्या होता है सर? मैंने कहा नेक्स्ट स्टेप होता है अग्नि परीक्षा। हाँ सर अग्नि परीक्षा। तो देखो ये अग्नि परीक्षा वाला क्या स्टेप है मेरे क्यूट से बच्चों। अग्नि परीक्षा में हम लोग क्या करते हैं, अग्नि परीक्षा में हम लोग कुछ ऐसा करते हैं, फिर से ये जो ए दिया हुआ है बच्चा पार्टी, इस ए को देखो जीरो कर देते हैं। बिल्कुल सही बात है सर। इससे क्या होता है, मैंने कहा सर वन माइनस वाई का वैल्यू करते हैं जीरो, यानी कि सर वाई का वैल्यू किसके बराबर देते हैं बच्चा पार्टी, वन के बराबर कर देते हैं। एकदम सही बात है, वन के बराबर कर देते हैं, कर देते हैं। अब देख लो भाई साहब, फिर यही जो वन है ये ओरिजिनल क्वेश्चन के इक्वेट में कर देते हैं, इक्वल टू, तो ये कितना है x square plus x minus two, x square plus x minus two divided by x square plus x. अब जैसे सॉल्व करोगे ना बच्चे तो इससे देखो क्या आ जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, x square plus x, x square plus x minus of two, यानी इसको सॉल्व करते ही बच्चा पार्टी क्या चीज आई सर, इससे आ गया zero equal to minus of two. Sir लेकिन ये तो पॉसिबल नहीं है, ये तो सर इनवैलिड है। हाँ बेटा ये इनवैलिड है, इसका मतलब क्या है, x बिलोंग्स टू फाइव। इससे सर हमें एक भी x नहीं मिला। अगर बच्चा पार्टी हमें x नहीं मिला, इसका मतलब क्या है कि y can not be one. मैंने कहा उस y को हटा देते हैं। अगर आप भूल गए हो तो मैं आपको याद करा देता हूं, अगर पढ़ा ही नहीं था तब भी आपको बता देता हूं कि ये सारी चीज बच्चा पार्टी करने के बाद आपको क्या करना होता है। आपको पता है क्योंकि कोई भी x नहीं आ रहा है, इसका मतलब बच्चा पार्टी सिंपल आप क्या निकाल सकते हो, आप ये बोल सकते हो कि y नहीं हो सकता। मतलब जब y वन लिया था तभी तो ऐसा कुछ इनवैलिड रिलेशन आया, यानी हम बोलेंगे y can not be one. यानी कि sir what is the final answer? हाँ बेटा रुको बताता हूं।
तो देखो बच्चा पार्टी क्या है इसका फाइनल आंसर, सब लोग यहाँ ध्यान से देख लो। हाँ sir, what is the final answer? हाँ सर, तो देखो भाई फाइनल आंसर क्या है, y आपने निकाला था माइनस इंफिनिटी से क्लोज वन, यूनियन बच्चा पार्टी निकाला था क्लोज नाइन से इंफिनिटी, लेकिन आपको पता है कि देखो y का वैल्यू वन नहीं हो सकता, ये हमने यहाँ पे निकाल चुके हैं, यानी कि सर हमें पूरे में से ये वन जो क्लोज है उसको हटाना है। ठीक है सर, हटा दो, यानी कि वन पे ओपन कर देना है, एकदम सही। और यही है बच्चा फाइनल आंसर, ऊपर देखो नीचे देखो, आंसर यही है। तो भाई कितने लोग का मैच कर गया था, तो जितने लोग का मैच कर गया था यहाँ पे तुरंत अभी कमेंट कर दो जय बाबा की। ठीक है सर, नेक्स्ट चीज बताइए सर। हाँ बेटा, अब देखो ये भी मैंने होमवर्क में दिया था, आप लोगों ने कर लिया होगा। अब आपको पता है बच्चा पार्टी कैसे सॉल्व करते हैं, हम इसे लिखेंगे y equals to four upon x square minus five x plus six, बिल्कुल सही। नेक्स्ट स्टेप क्या है बच्चा, आप इसमें क्रॉस मल्टीप्लाई करते हो तो इससे आ जाएगा देखो वाई एक्स स्क्वायर, ठीक है sir, minus five y into x, और यहाँ कितना आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा सिक्स वाई, और ये आ जाएगा माइनस ऑफ फोर, और ये हो जाएगा इक्वल टू जीरो। हाँ सर, अब देखो बच्चा पार्टी ये क्या दिया गया है, ये देखो मैंने क्वाड्रेटिक बना दिया है x में। यहाँ पे देखो ए बी सी की वैल्यू क्या है मैं आपको दिखा दूं, ये है ए एक्स स्क्वायर, ये देखो माइनस फाइव है बेटा, बी बी जो है वो माइनस फाइव है, विद साइन लेते हैं, और यहाँ पे क्या है बेटा, यहाँ पे ये है सी। अब आपको पता है नेक्स्ट स्टेप हम लोग क्या करते हैं बच्चा पार्टी, डी को करते हैं greater than equal to zero, तो ये आ जाएगा देखो भाई माइनस फाइव वाई का whole square minus four into y into आ जाएगा six y minus four greater than equal to zero. ठीक है सर, और सिंप्लीफाई करिए सर। ठीक है बेटा, ये आ जाएगा पच्चीस y square minus twenty four y square, और ये आ जाएगा देखो सिक्सटीन, ये आ जाएगा देखो भाई sixteen y greater than equal to zero. और सॉल्व करो सर, ये आ रहा है देखो sir y into y plus sixteen greater than equal to zero. मतलब भाई साहब जैसे आप इसको बच्चा पार्टी सिंप्लीफाई करते हैं तो देखो आपका y जो है वो आ जाएगा माइनस इन्फिनिटी से क्लोज जीरो, और यूनियन सॉरी क्लोज जीरो नहीं आएगा, माइनस इन्फिनिटी से क्लोज माइनस सिक्सटीन, यूनियन आ जाएगा बच्चा पार्टी क्लोज जीरो से इन्फिनिटी। हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर, बिल्कुल सही बात है सर। हाँ अब देखो भाई साहब इतना करने के बाद हमें फिर से क्या करना पड़ता है, अग्नि परीक्षा। अब देखो हम लोग बड़े हो रहे हैं, अब आप देखो चीजों को डायरेक्टली कर सकते हो, इसलिए देखो अग्नि परीक्षा भी उसी पेज में हो रही है। तो अब देखो आप भी यही होगा, अगर चीजों को आप फॉलो करते रहोगे, ये रोज मुझे छींक क्यों आए, एक्सक्यूज मी, रोज यही होता है तुम लोग का वीडियो बनाते टाइम।
अब देखो भाई क्या करना है हम लोगों को, ये आ जाएगा। देखो भाई जैसे हम लोग करेंगे अग्नि परीक्षा, हाँ सर, तो देखो भाई अग्नि परीक्षा जैसे आप लोग करोगे तो आपको पता है इसका कोफिशिएंट जीरो करेंगे, मतलब भाई साहब देखो हम लोग ए को क्या करते हैं बच्चा पार्टी, जीरो करते हैं, तो जीरो इक्वल्स टू आ गया four x square minus five x plus six, और क्योंकि आपको पता है क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं आपका जीरो इक्वल टू फोर आएगा, जो कि बच्चा पार्टी इनवैलिड रिलेशन है। इसका मतलब क्या है, हम लोग नीचे लिख सकते हैं कि ये जीरो क्यों आया, क्योंकि जब हमने भाई ए मतलब y को हमने जीरो लिया था, मतलब y can not be zero. हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर। अब जरा भाई साहब यहाँ पे ध्यान दो, y zero नहीं हो सकता है, यानी बच्चा पार्टी फाइनल आंसर में देखो जीरो इंक्लूडेड है, यानी इसको हमें भगाना पड़ेगा। कैसी लगी हमारी ट्रिक, यानी कि बच्चा पार्टी देखो फाइनल आंसर क्या है सर, देखो फाइनल आंसर ये है, क्या है, y belongs to minus infinity से minus sixteen close union open zero से इन्फिनिटी। इतना करा डाला लाइफ झिंगी लाला, यहीं पे टाइम स्टैंप लगाओ और लिख दो झिंगी लाला। ओके मैं बच्चा आई लव यू ऑल. मतलब बच्चा ये देखो तीनों क्वेश्चन आपको क्लियर हो गए होंगे कि देखो कैसे कर रहे हैं। हर क्वेश्चन में भाई साहब देखो बिल्कुल सेम लॉजिक मैंने लगाया, ठीक है। ये प्लीज लॉजिक अपने दिल दिमाग में रख लो और जल्दी से कमेंट कर दो जे बी के, जय बाबा की, लव यू ऑल। अब आता है भाई साहब बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, तो आइए शुरू करते हैं। अब देखो भाई ट्रांसफॉर्मेशन स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ ग्राफ ना एकदम याद होने चाहिए, ठीक है। अभी आप बहुत छोटे बच्चे हो, मे बी ये सारे ग्राफ्स बच्चा पार्टी आपको याद ना हो, ग्राफ्स के बारे में आप पहली बार सुन रहे हो, लेकिन बिल्कुल चिंता मत करो, जो जो मैं बोलूं यहाँ पे प्लीज वही फॉलो कर लेना, ठीक है। चलो भाई अब देखो भाई साहब जो पहला जो ग्राफ है जो आपको याद होना चाहिए वो ग्राफ है बच्चा party f x equals to sine of x, ठीक है सर। अब देखो भाई ये f x equal to sine x का ग्राफ कैसे बनता है, सब लोग यहाँ पे देख लेना। बहुत इजी सा ग्राफ होता है और ये ग्राफ बेटा याद ही होता है, तो देखो आपको भी वाला ग्राफ बच्चा पार्टी याद करना है, ठीक है सर। कैसे याद करेंगे, मैंने कहा देखो भाई ऐसे ग्राफ बनता है, ऐसे ऐसे, देख रहे हो भाई, इधर चला मैं उधर चला, जाने कहां मैं किधर चला, फिसल गया, अरे ये तूने क्या किया, देख रहे हो बच्चा, ऐसे ऐसे देखो ग्राफ बनता है, देखो लहरों टाइप का ग्राफ बनता है। और ये बच्चा पार्टी किसका होता है, साइन एक्स का ग्राफ होता है। और ये ग्राफ बेटा आपको याद ही करना है। अब देखो भाई कुछ चीजें इस वाले ग्राफ के बारे में बता दूं। ये जो होता है, ठीक है ना, एक ये जो होता है, ये देखो भाई पाई का होता है, ठीक है। तो ये जीरो से हम लोग पाई तक गए हैं, फिर पाई से हम लोग कहां तक गए हैं बच्चा पार्टी, टू पाई तक गए हैं।
टू पाई से लेके हम लोग कहां तक गए हैं बच्चा पार्टी, थ्री पाई तक गए हैं। और ये जो ग्राफ होता है बेटा, फिर ये फोर पाई, फिर ऐसे आया पाई पाई, ये पूरा चलता रहता है। मतलब अगर मैं अपना स्कूटर लेके यहां से जाऊंगा तो मैं बिल्कुल राइट में इसी ग्राफ को ऐसे ऐसे तैरते तैरते पाऊंगा, ये ग्राफ ऐसे ही चलेगा, ठीक है। ऐसे बच्चा पार्टी जैसे आप पीछे जाओगे तो ये होता है माइनस ऑफ पाई, ठीक है सर, और पीछे जाओगे तो ये होता है माइनस टू ऑफ पाई, और पीछे जाओगे तो बच्चा पार्टी ये होता है माइनस थ्री ऑफ पाई, ठीक है सर। और देखो बच्चा पार्टी ये है जीरो से पाई, ठीक है, तो बीच में ये क्या होता है भाई, ये आधा होता है पाई बाई टू, समझे ना, ये बच्चा पार्टी होता है pi by two, okay sir. और यहाँ पे इसका वैल्यू कितना होता है भाई, इसका वैल्यू होता है वन, ठीक है बच्चा पार्टी। तो देखो ये जो जितने भी ये पीक्स है ना, पीक्स, ये जितने देखो भैया टॉप वाली चीजें हैं, ये सब देखो बच्चा पार्टी आपस में बराबर होती हैं, और ये इन सब पे जो वैल्यू होती है भाई देखो वन ही हो रही होती है, ठीक है भाई। ये पाई बाई टू, फिर आपको पता है ये वाला क्या हो जाएगा पॉइंट, ये वाला पॉइंट हो जाएगा आधा कितना पाई बाई टू, तो पाई बाई टू आगे आओगे अगर पाई के तो ये हो जाएगा बच्चा पार्टी थ्री पाई बाई टू, ठीक है। तो मार्किंग बेटा ये आपको याद कर लेनी है किसी भी तरह, ये जितनी मार्किंग है याद कर लो। टू पाई है, थोड़ा और आगे आओगे तो बच्चा पार्टी ये हो जाएगा फाइव पाई बाई टू, ठीक है। और ऐसे बेटा आप देखो आगे बढ़ते रहोगे, ठीक है। तो आधा पाई बाई टू होता है, तो देखो पीछे भी क्या हो जाएगा, अगर हल्का सा पीछे जाओगे तो ये हो जाएगा बच्चा party minus of pi by two. I hope एकदम सही का दिख रहा होगा, मैं जरा सामने देख लूं बोर्ड में, हाँ ठीक लग रहा है बेटा, ठीक है ना, अच्छा लग रहा है ना बुरा लग रहा है, लेकिन देखो ग्राफ याद होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे बच्चा पार्टी सब लोग ध्यान दे दो, ये जो इसकी जो सबसे नीचे वाली ये जो चीज है ना, ये बच्चा पार्टी देख रहे हो ना, ये जितनी बेटा ये देखो नीचे वाली चीज है एकदम सही। यहाँ पे देखो वैल्यू क्या होती है, यहाँ पे भाई साहब वैल्यू होती है सब पे बिल्कुल नीचे जो होती है बच्चा पार्टी माइनस वन, एकदम सही बात है। जो भाई साहब सबसे नीचे वाली वैल्यूज हैं ये सारी कितनी होती है बच्चा पार्टी, माइनस वन होती है। और ये ग्राफ देखो ऐसे ही चलता है, ऐसे गोते लगाता है, डू माइनस वन जू वन, अरे जू माइनस वन, अरे वन माइनस वन जू जू, ऐसे गोते लगाता है, ठीक है भाई। तो ये साइन एक्स का जो ग्राफ है जो मैं अपनी सामने स्क्रीन में देख पा रहा हूं, ये वाला ग्राफ भाई साहब आपको याद करना है, चाहे कुछ भी हो जाए इसको भूलना नहीं है, ठीक है। अब देखो कुछ मैं एडिशनल इंफॉर्मेशन बच्चा पार्टी आपको इसमें दे देता हूं। जैसे अगर कोई पूछे साइन एक्स का डोमेन, तो देखो भाई डोमेन इसका होता है, ठीक है, domain belongs to minus infinity से इंफिनिटी। भाई साहब ये सारे एक्स के लिए डिफाइन होता है, हर एक्स पे भाई इसकी साइन वैल्यू आता है। अगर आप यहां पे पुट कर दो, अगर किसी ने पूछा कि साइन ऑफ 1736 डिग्री बताओ, ठीक है भाई। तो ये भी वैल्यू एग्जिस्ट करेगी, हम ये वैल्यू बता पाएँगे, मतलब हम नहीं बता पाएँगे, हम नहीं बता पाएँगे, इसके लिए बेटा हमें सब कुछ टेबल एबल साइन और कॉस की देखनी पड़ेगी, जो हमें नहीं देखना है, ठीक है, हमें देखना नहीं है, सब हमें याद याद नहीं करना है। लेकिन भाई साहब इसकी वैल्यू नॉट डिफाइंड नहीं होगी, इसकी वैल्यू कुछ ना कुछ डिफाइंड होगी जो आप एग्जिस्ट करेगी और जो आप देख सकते हो साइन के टेबल में, ट्रिग्नोमेट्रिक के भैया टेबल में आप देख सकते हो, इसकी भी कुछ ना कुछ वैल्यू लिखी होगी, या फिर गूगल कर सकते हो, ठीक है। दूसरी चीज बच्चा, ये जो होता है साइन जो होता है, इसके अगर कोई रेंज की बात करता है तो देखो भाई साहब रेंज क्या होता है, रेंज बेटा इसका होता है, देखो मैक्सिमम वैल्यू वन तक जा पा रहा है, मिनिमम देखो माइनस वन तक जा रहा है, तो इसका रेंज हो जाएगा बच्चा पार्टी माइनस वन से लेके वन के बीच में, ठीक है ना, ये इसका रेंज होता है। तो देखो कितनी चीजें आपको ध्यान रखनी, जैसा मैं स्क्रीन में देख पा रहा हूं, तो देखो क्या चीज आपको ध्यान रखनी है कि इसका ग्राफ याद होना चाहिए, और ये ग्राफ यहाँ पे रुकता नहीं है, ये चलता ही रहेगा, ये एकदम भैया एकदम बिल्कुल एक्सट्रीम उधर मैं पहुँच जाऊँगा ना, एक्सट्रीम अपने एकदम लेफ्ट पहुँच जाऊँगा, तब भी ये ग्राफ होगा, वैसे से गोते मार रहा होगा। और अगर ये पॉइंट यहाँ पे नहीं रुकेगा, ये भी पॉइंट ऐसे ऐसे गोते मार रहा होगा, ठीक है, देखो हाँ डांस बन रहा है, देख या समझे, पूरा बिल्कुल वहाँ तक जा रहा होगा, ठीक है। लेकिन हाँ ये चाहे जितना उड़ लें, लेकिन वाई में भैया इतने में टकरा रहा होगा, ये पुट्टे मुंडी लड़ी पुट्टे नीचे आए, पुट्टे मुंडी लड़ी पुट्टे नीचे, पुट्टे मुंडी लग रही पुट्टे नीचे। और हाँ सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ये गैप देखो पाई का होता है, और ट्रिग्नोमेट्री में हम लोग देखेंगे ये जो बेटा पाई होता है ना, ये वैल्यू 180 डिग्री के बराबर होती है, ठीक है। 180 डिग्री को भाई साहब रेडियंस एक चीज होती है जो हम लोग ट्रिगो में देखेंगे, जो कि नेक्स्ट टर्न में देखेंगे, ठीक है। ये भाई साहब इसको हम लोग पढ़ते हैं पाई रेडियंस, ठीक है। रेडियंस एक बेटा यूनिट होता है जो शायद फिजिक्स वाले सर ने आपको पढ़ाया होगा, मे बी कभी ना कभी तो पढ़ाया ही होगा। तो देखो भाई ये जो पाई रेडियंस होता है ये 180 डिग्री के बराबर होता है। तो मैंने बहुत कुछ बोल दिया, इन शॉर्ट ये याद होना चाहिए, ये याद होना चाहिए, ग्राफ याद होना चाहिए, बस याद होना चाहिए, आपके फ्लैश पैड में एक ग्राफ बन जाना चाहिए जस्ट अभी, और डोमेन रेंज लिख लो, ठीक है सर। और बताइए सर। हाँ अब देखो भाई साहब जो दूसरा ग्राफ होता है <laughs> जो आपको याद करना है, जो अभी क्लास में काम आएगा, वैसे ये सारे ग्राफ्स हम लोग बच्चा ट्रिग्नोमेट्री में भी देखते हैं, ठीक है, लेकिन अभी देख लेते हैं, ठीक है। चलो भाई ये आता है, जैसे मैंने बोला भैया y equal to cos x, तो देखो इसकी भी बच्चा पार्टी यही कहानी है। सर इसकी क्या कहानी है कि भाई ये हर x पे डिफाइन होता है, मतलब इसका जो भाई डोमेन होता है, डोमेन रियल नंबर्स होता है, माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी लिख सकते हो, या फिर कैसे बोल सकते हो, डोमेन मतलब x की value, x belongs to R, मतलब आप बच्चा पार्टी cos के अंदर x की वैल्यू आप कुछ भी दे दो, हमेशा आपको cos की वैल्यू मिलेगी, कभी भी ऐसा नहीं होगा कि cos डिफाइन नहीं हुआ, इस बात पे बिल्कुल भी जरा भी शंका नहीं करते हैं, एकदम भाई साहब ये सही चीज है, ठीक है, ये मानते हैं, ये मान के आगे बढ़ जाते हैं। उसके बाद में अगर कोई पूछता है सर रेंज क्या है, फिर से बेटा इनका जो आलम है बिल्कुल साइन वाला है, इनका जो रेंज है भाई साहब ये देखो माइनस वन से लेके वन के बीच में होता है, ये माइनस वन के नीचे नहीं जा सकते और वन के ऊपर नहीं जा सकते, ठीक है। अब देखो भाई इसका ग्राफ कैसा होता है, चलो आ जाओ मेरे क्यूट से बच्चों, इसका चलो ग्राफ याद किया जाए। तो देखो बच्चा पार्टी इसका ग्राफ कैसा होता है, इसका ग्राफ देखो कुछ ऐसा होता है, ऐसा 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 ऐसा। हाँ सर यहाँ रुक जाएगा नहीं, ये चलता रहेगा। मैं अपने स्कूटर से कितना भी राइट में चला जाऊं मुझे कॉस का ग्राफ दिखेगा, ठीक है। फिर देख लो बच्चा पार्टी ऐसा ऐसा, अरे सर अच्छा सा बनाओ बे, हाँ रुको रुको रुको, ऐसा ऐसा ऐसे बेटा, ये भी ग्राफ यहाँ पे रुकेगा नहीं, ये भी चलता रहेगा, ठीक है। तो देखो भाई ये कॉस का ग्राफ है, बहुत ध्यान से देखिएगा, ये ये एग्जैक्टली मिडिल है, तो इतना आधा पाई बाई टू होता है, तो ये देखो x बराबर पाई बाई टू होगा, जैसे आप लेफ्ट में जाओगे ये हो जाएगा माइनस पाई बाई टू, ठीक है भाई। अब आपको पता है ये आधा पाई बाई टू होता है, देखो जीरो पे भाई इसकी वैल्यू यहाँ पे वन आ रही होती है। और एक और मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहूंगा मेरे क्यूट से बच्चों कि इस वाली चीज को, इस वाली चीज को आप जैसे बच्चा देखोगे, ये सारी वैल्यूज जो पीक वैल्यूज हैं बेटा, ये देखो वन ही होंगी, इससे ऊपर कभी ग्राफ बढ़ नहीं पाएगा। ये भैया बंधा हुआ ग्राफ है, इस ग्राफ को एक श्राप मिला है कि तुम ऐसे ऐसे गोते तो लगाओगे लेकिन वन को क्रॉस नहीं कर पाओगे। और सेम चीज बच्चा पार्टी, फिर से आधा आगे आओगे तो ये पाई होगा, और पाई बाई टू आगे आओगे तो ये देखो बच्चा पार्टी थ्री पाई बाई टू होगा, ठीक है। और ऐसे बेटा यहाँ पे आओगे तो ये माइनस पाई होगा। तो इसमें ध्यान रखना ये जो आधा जो होता है ये हमेशा देखो पाई बाई टू होता है, थोड़ा बहुत देखो साइन से सिमिलैरिटी है, ठीक है, साइन कॉस एकदम भाई भाई होते हैं बच्चा पार्टी। तो देख लो भाई इसका जो ये मिनिमम है, ठीक है, तो इसका मिनिमम जब आप देखोगे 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 तो देखो आपको समझ में आ रहा होगा कि इसका जो मिनिमम है बच्चा पार्टी, अरे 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 हाँ रुको रुको रुको, ये जो इसका बच्चा पार्टी जो मिनिमम है ना, ये सब देखो माइनस वन को छू रहा होगा, ये भी इसको माइनस वन को छू रहा होगा। आई होप बच्चा पार्टी ये देखो सबको क्लियर होगा। ये है बच्चा पार्टी डोमेन और ये है बच्चा पार्टी रेंज और ये क्या है बच्चा पार्टी, ये है बेटा कॉस एक्स का ग्राफ, ठीक है भाई, ठीक है। उधर क्या देख रहे हो सर, चेक कर रहे थे रिकॉर्ड हो रहा है कि नहीं हो रहा, पता चला पागलों की तरह समझाते रहे, आखिरी में पता चला रिकॉर्डिंग का बटन ही नहीं ऑन था, ठीक है। जय बाबा की। चलो भाई अब यहाँ पे भैया ध्यान दो, यहाँ तक जैसे पहुंच जाओगे। अब देखो बच्चा पार्टी नेक्स्ट ग्राफ कौन सा आपको देखो याद होना चाहिए, हम यहाँ पे बनाते हैं, ये सब ग्राफ हम लोग ऑलरेडी भी सीख चुके हैं इसलिए कोई चिंता नहीं है, ठीक है भाई। थर्ड ग्राफ जो बच्चा आपको याद होना चाहिए वो होता है y बराबर एक्स क्यूब का, ठीक है, याद कर लो, ये सारे आपको एक जगह लिख लेने हैं और ये याद कर लेने हैं। इसका अगर इमीडिएट यूज नहीं आता तो बेटा बाद में ये यूज आएगा ही, तो क्यों ना बच्चा पार्टी आज ही ये सारे ग्राफ हम लोग याद कर लें, ठीक है। तो देखो y equal to x cube का ग्राफ कैसा होता है, यहाँ पे सब लोग बेटा ध्यान दो, ये देखो ऐसा होता है, जैसे ये ग्राफ बनाओगे ये देखो ग्राफ ऐसा होता है, <laughs> ठीक है बच्चा पार्टी, ऐसा ग्राफ होता है। तो ये सारे ग्राफ आज सर क्या करा रहे हो? मैंने कहा देखो सारे ग्राफ मैं याद करा रहा हूं, ठीक है। फिर से बेटा अगर कोई इसके डोमेन की अगर बात करता है तो हम लोग क्या बोलेंगे बेटा, इसका डोमेन है रियल नंबर्स, मतलब माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी। आप x माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी बच्चा पार्टी कुछ भी ले लो, ठीक है सर। और बताइए सर, मैंने कहा देखो भाई मिनिमम वैल्यू होती है इसकी माइनस इन्फिनिटी, और ये कहाँ तक जाता है सर, ये जाता है प्लस इन्फिनिटी तक। यानी कि सर अगर कोई इसके रेंज की बात करेगा तो इसका रेंज क्या होता है, रियल नंबर्स। मतलब भाई ये नीचे पाताल लोक में मिलेगा और ऊपर भाई सब भगवान के पास, इंद्र देवता के पास भी ये बैठा होगा, बिल्कुल ऊपर भी होगा और बिल्कुल नीचे भी होगा। सर ये सब क्यों बता रहे हो सर? बेटा सब याद करो, मैं बना रहा हूं ना आपके साथ, ठीक है, मैं बता रहा हूं ना, तो ये सारी चीजें बच्चा पार्टी क्या है आपको याद होनी चाहिए, ठीक है ना। ये ग्राफ याद होना चाहिए, ये ग्राफ याद होना चाहिए, ये ग्राफ याद होना चाहिए, तभी Maths में आपका स्मूथ फंक्शनिंग होगी, मतलब तभी आप Maths को बहुत कॉन्फिडेंटली अटेम्प्ट कर पाओगे, ठीक है सर। और बताइए सर, चलो बेटा देखो जो फोर्थ ग्राफ आपको याद होना चाहिए वो है बच्चा party y equal to x square का, ठीक है सुंदर से बच्चों। तो देखो इसका ग्राफ कैसा होता है, इसका जो ग्राफ होता है वो कुछ ऐसा होता है मेरे क्यूट से बच्चों, ये वाला ग्राफ ऐसा होता है, ऐसा। ओके सर, हाँ बेटा ये क्या होता है, मैंने कहा ये है ओरिजिन, ठीक है, हाँ सर। अब देखो भाई ये जो ग्राफ है ये कुछ ऐसा होता है, ये जूम समझे ना, नीचे आया जूम ऊपर निकल गया, मतलब देखो भाई ये बिल्कुल यहाँ पे क्या है, ऊपर इन्फिनिटी की तरफ अग्रसर रहता है और ये इन्फिनिटी की ओर अग्रसर रहता है, और अपनी मिनिमम वैल्यू देखो यहाँ पे आके देता है, यहाँ पे इसकी लीस्ट वैल्यू है, आपको साफ दिख रहा है, इसके नीचे तो ग्राफ है ही नहीं बेटा, अगर इसके नीचे ग्राफ तो रेड वाला नहीं है तो लीस्ट कितना दे रहा है, देखो जीरो दे रहा है, बिल्कुल सही है। अब देख लो मेरे क्यूट से बच्चों, नेक्स्ट चीज क्या आती है, किसी ने पूछा बेटा इसका डोमेन बता दो, तो देखो डोमेन क्या होता है, डोमेन होता है बच्चा पार्टी रियल नंबर। कोई अगर पूछे रेंज बता दो, तो देखो रेंज क्या है बेटा, इसका रेंज देखो मिनिमम दे रहा है जीरो, क्लोज जीरो, और ये मैक्सिमम देखा जाए तो देखो इन्फिनिटी को छूने का प्रयास कर रहा है, इसलिए इन्फिनिटी पे बच्चा पार्टी ये क्या है, ओपन है, ठीक है सर। आपको आ रहा है बच्चों, ठीक है सर। इसके बाद देखो बच्चा कौन सा ग्राफ याद करना है, ये सब बच्चों याद कर लेना, तुम्हें तुम्हारे करियर की कसम है, ध्यान रखना, बार बार बना के याद करना, ये याद हो जाने चाहिए। दिमाग में कोई इफ नहीं आना चाहिए, कोई बट नहीं आना चाहिए, कोई दर्द नहीं आना चाहिए, कोई खुशी नहीं आनी चाहिए, एकदम फीलिंग लेस होके समझ रहे हो ना, एकदम फीलिंग लेस होके ये सारे के सारे ग्राफ जितने बनाते जा रहा हूं आपको याद कर लेना है। और यहीं पे टाइम स्टैम्प लगाओ, बोलो हाँ सर हम याद करेंगे, हम ये ग्राफ याद करेंगे, ध्यान रखना। ये लिखो, अभी लिखो, तो तुम्हारे, तुम्हें तुम्हारे करियर की कसम है, अभी लिखो, फीलिंग लेस होके याद करना है, ठीक है। चलो सर नेक्स्ट चीज बताओ सर। हाँ बेटा नेक्स्ट चीज आपको बताते हैं, फोर्थ आ गया। हाँ अब देखो बच्चा पार्टी, जो नेक्स्ट चीज आती है वो क्या आती है, जैसे मैंने आपको बोला y equals to next graph आता है बच्चा, वो आता है e की पावर x का। ये भी बच्चा बहुत फेमस सा ग्राफ है, ठीक है सर। तो देखो भाई e की पावर x का ग्राफ कैसे बनता है, यहाँ पे ध्यान दो। <laughs> ये देखो भैया एक्सपोनेंशियल ग्राफ है, थोड़ा हम लोगों ने इसके बारे में बात करी हुई है, तो आपको पता है कि ये e क्या होता है, याद है नेपियर्स का कांस्टेंट कहलाता है, अप्रोक्सीमेट बच्चा 2.71 होता है, ठीक है। तो ये ग्राफ देखो ऐसा बनता है, ऐसा कुछ बनता है, ठीक है बच्चा पार्टी। तो देखो ये क्या होगा, आपको ये पता होना चाहिए कि ये ब्लू वाली चीज कभी एक्स एक्सिस को टच नहीं करेगी। तो मैं लिख दे रहा हूं भाई, this blue graph, this blue graph will never, will never touch the x axis. हाँ बेटा, आपको चाहे जितना फील हो, ये एक्स एक्सिस को कभी भी टच नहीं करेगा, कभी एक्स एक्सिस को ये क्रॉस तक नहीं कर पाएगा। मैं यहाँ पे थोड़ा इसको ऐसे लिख देता हूँ, नेवर पे थोड़ा लाली बना देता हूँ, देखो लाली लग रही है, हाँ दिख रही है। ये कभी भी भाई साहब एक्स एक्सिस को बच्चा पार्टी कभी भी एक्स एक्सिस को ये छुएगा तक नहीं, कभी भी जीरो वैल्यू नहीं हो सकती। हाँ जीरो के करीब पहुंच जाएगी, लेकिन जीरो को कभी बच्चा ये छू नहीं पाएगा, ठीक है। और ये पूरा देखो ऊपर पहुंच जाता है इंद्र देवता के पास, ईश्वर के पास, अल्लाह के पास, बिल्कुल भाई साहब देखो टॉप पे पहुंच जाता है, ठीक है सर। अब यहाँ पे बेटा ध्यान दो, अगर कोई आपसे पूछे कि भाई इसका डोमेन बता दो, तो देखो डोमेन इसका भाई क्या है, हर एक्स पे ये वैल्यू देता है। मैंने क्या बोला, फीलिंग लेस होके ग्राफ याद करनी है, डोमेन याद करना है। आप देख लो भाई साहब, ये एक्स की सारी वैल्यूज पे वैल्यू देता है। अब यहाँ एक्स कुछ भी पुट कर दो ये वैल्यू देगा, एक्स नेगेटिव पे भी देगा, जीरो पे वन होता है। देख लो बेटा, अगर x की वैल्यू जीरो आप जैसे पुट करोगे तो देखो जीरो पे क्या वैल्यू आ रही है, e की पावर जीरो हो रहा है, तो e की पावर जीरो कितना होता है बच्चा, वन होता है। तो ये पॉइंट हो जाएगा जीरो कॉमा वन। और ये ग्राफ याद कर लो। अब अगर कोई तुमसे बोल देता है कि सर इसमें जरा रेंज बता दो, तो बेटा देखो रेंज क्या है, ये देखो जीरो से इंफिनिटी जा रहा है। इंफिनिटी पे मैंने आपको कसम दी हुई है कि हमेशा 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 आपको ओपन लगाना है। लेकिन बच्चा पार्टी अगर आप जीरो देखो तो जीरो को भी एग्जैक्टली वैल्यू तो हो नहीं पा रही है, तो देखो यहां पे भी क्या करना है बच्चा पार्टी, यहाँ पे भी आपको ओपन लगाना है, ठीक है ना, क्योंकि ये कभी एक्स एक्सिस को छू नहीं पा रहा है। तो ये जो स्पेस है ना, ये भाई साहब जीरो को छूने का प्रयास करेगा, स्पेस बहुत छोटा हो जाएगा, जीरो के बहुत करीब हो जाएगा। जैसे आप बिल्कुल लेफ्ट में बच्चे जाओगे ये ग्राफ आपको हमेशा मिलेगा, और हमेशा ये जो बेटा स्पेस है देखो अभी इतना ज्यादा है, इतना है, इतना है, इतना है, इतना इतना इतना, देखो स्पेस देखो कम होता जा रहा है। और एक टाइम ऐसे आएगा क्या माइक्रोस्कोप, माइक्रोस्कोप क्या होता है बच्चा पार्टी, बायो वालों जाग जाओ, माइक्रोस्कोप क्या होता है, आप ऐसे करके देख रहे होगे बिल्कुल छोटा सा स्पेस होगा, ठीक है। माइक्रोस्कोप क्या करता है, छोटी चीज को बड़ा दिखाता है। फिर फिर आप देख पा रहे होगे कि उसके बाद भी स्पेस छोटा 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 कम होता जा रहा होगा। इन शॉर्ट अगर आपको ये बात नहीं समझ में आई तो इतना ध्यान रखो कि ये जो ब्लू ग्राफ है ये एक्स एक्सिस के जितना हो सके उतना पास जाने का प्रयास करेगा, लेकिन एक्स एक्सिस को कभी छूने की हिम्मत नहीं करेगा। इसीलिए इस ग्राफ की वैल्यू कभी जीरो नहीं हो पाएगी। जीरो होने का मतलब क्या होता है ग्राफ की वैल्यू, एक्स एक्सिस को छूना। अब शायद बहुत सारे बच्चों को यह बात ना पता हो, तो अभी लिखो कॉपी निकाल के, वैल्यू जीरो होने की मतलब होता है एक्स एक्सिस को छू लिया। फिर से वो नहीं लिखो जो बोला था, अब जो बोल रहा हूं वो लिखो। फंक्शन की वैल्यू जीरो होने का मतलब होता है, लिखा कि वो एक्स एक्सिस को ग्राफ छू चुका है, एक्स एक्सिस को ग्राफ छू चुका है, ठीक है बच्चा पार्टी। तो बस ये फिर से फीलिंग लेस होके आपको ध्यान रखना है, ये भाई साहब याद कर लो। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, आप ग्राफ याद कर लो। और ये ग्राफ वैसे मैं ऑलरेडी बता चुका हूं जब मैंने एक्सपोनेंशियल फंक्शंस प्रीवियस लेक्चर में या उसके प्रीवियस लेक्चर में मैंने पढ़ाया हुआ है, ठीक है सर। और बताइए सर, हमने कहा इसको याद करो मैं बोर करूंगा, इसको याद करो मैं बोर करूंगा, इसको याद करो क्यूब को, एक्स स्क्वायर को याद करो, ई की पावर एक्स को याद करो। अब इसके बाद बच्चा पार्टी क्या होता है, कितने ग्राफ हो चुके हैं जरा हम देख लें। ओ ओ ओ पांच, हाँ सिक्स ग्राफ होता है बेटा, जो ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं। जो आपको पता है कि एफ एक्स इक्वल्स टू क्या होता है बच्चा पार्टी, लॉग ए एक्स। अब आपको पता है इसका जो ग्राफ होता है ये देखो भाई साहब दो टाइप से बनता है। पहला बनता है भाई जब ए का वैल्यू होता है ओपन जीरो से ओपन वन, ठीक है सर, उस टाइम ग्राफ क्या होता है, मैंने कहा देखो उस टाइम ग्राफ कुछ ऐसा होता है सर, डिक्रीजिंग ग्राफ होता है, बिल्कुल सही, डिक्रीजिंग ग्राफ होता है। ये ओरिजिन है, देखो भाई डिक्रीजिंग ग्राफ है, एकदम सही, वन कॉमा जीरो डिक्रीजिंग ग्राफ है, ठीक है सर। डोमेन बताओ, मैंने कहा देखो बेटा इसका जो डोमेन है लॉग का, डोमेन क्या होता है, आप बस और बस पॉजिटिव नंबर्स पुट कर सकते हो। आपको याद होगा कि मैंने क्या बोला था, x सिर्फ पॉजिटिव हो सकता है, ठीक है। तो यहां पे डोमेन हो जाएगा ओपन जीरो से इंफिनिटी। दूसरी चीज क्या है, अगर कोई आपसे बच्चा पार्टी रेंज पूछे तो देखो रेंज के लिए आपको देखना है कि ये जो बच्चा पार्टी ग्राफ है ना, ये माइनस इंफिनिटी पे जाएगा, एकदम नीचे जाता रहेगा, कभी ऊपर नहीं आएगा, ये नीचे जाएगा और यहां पे हमेशा ऊपर जाता रहेगा, इंफिनिटी की ओर तक जाएगा, ठीक है। रेंज का मतलब भाई हम वाई एक्सिस पे वैल्यू देखते हैं, ठीक है बच्चा पार्टी, तो ये इंफिनिटी की ओर तक जाएगा, यानी कि रेंज आ जाएगा बच्चा पार्टी माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी। ठीक है सर, नेक्स्ट चीज क्या होती है बच्चा पार्टी, जब ए ग्रेटर देन वन होता है तो उस टाइम क्या होता है मेरे क्यूट से बच्चों, यही जो ग्राफ है, ठीक है, एक्सक्यूज मी, यही ग्राफ क्या होता है बेटा, देखो इंक्रीजिंग ग्राफ बनता है। ठीक है भाई, तो यहाँ पे होता है जीरो, अब यहाँ पे देख लो ये होता है बच्चा वन कॉमा जीरो पॉइंट, और ये ग्राफ बताओ भाई कहाँ से स्टार्ट होता है, माइनस इन्फिनिटी से स्टार्ट होता है, और ये हमेशा ऊपर तक इन्फिनिटी की ओर जाएगा। ये तुम्हें लग रहा होगा कभी ऐसे पलट जाएगा, नहीं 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 नहीं, ये पलटेगा नहीं, ये चलता रहेगा चलता रहेगा चलता रहेगा, हमेशा आगे बढ़ेगा, पीछे मुड़ के नहीं देखेगा, ये बैकलॉग नहीं होने देगा, ये सिर्फ बढ़ता रहेगा। ठीक है सर, अब इस केस में भी सर अगर कोई डोमेन पूछ ले तो डोमेन आप बता दो, तो डोमेन क्या है इसमें फिर से बच्चा पार्टी जो ये ग्राफ है आपको ध्यान रखना है कि x जो है, हम लोग डोमेन a की वैल्यू से नहीं देखते, हम डोमेन किससे देखते हैं, x की वैल्यू से देखते हैं। ये जो एंट्री है, ठीक है ना बच्चा पार्टी, तो इसका डोमेन क्या होगा, इसका डोमेन बच्चा क्या होगा, जीरो से लेके इन्फिनिटी तक। मतलब देखो भाई मैं x में देख रहा हूं, मैं ये मान के चल रहा हूं कि a बच्चा फिक्स्ड है, ठीक है, ये सारी बातें हम कर चुके हैं। अगर आपने को ये सारी बातें याद हैं तो अभी टाइम स्टैम्प लगा के कमेंट करो, हाँ सर याद है। और साथ में x भैया आपका जीरो से इन्फिनिटी है, और अगर कोई आपसे रेंज पूछे तो आपको रेंज पता है, रेंज होता है बच्चा पार्टी माइनस इन्फिनिटी से ग्राफ आ रहा है, इन्फिनिटी की ओर जा रहा है, इसलिए रेंज हो जाएगा माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी। इन शॉर्ट अब तक जितना मैंने कराया अभी कंसेप्ट की ऐसी की तैसी, ये ग्राफ याद करो, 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 ये दोनों ग्राफ याद करो, तुम्हें करियर की कसम है बच्चा पार्टी याद करो। ठीक है सर, करियर की कसम काहे देते हो सर, कोई बात नहीं, नेक्स्ट चीज पे आओ। ठीक है सर, नेक्स्ट चीज क्या है, नेक्स्ट बच्चा पार्टी आती है, अगर मैं आपसे बोलूं y equals to signum x होते सर, हाँ बेटा y equal to signum x, तो देखो भाई सब सिग्नम, सिग्नम x का देखो भाई ग्राफ कैसे बनता है, सब लोग यहाँ पे देख लो, सब लोग देख लो, जीरो पे वैल्यू देखो भाई जीरो होती है, बहुत ध्यान से सुनना, कॉमन मिस्टेक होती है इसमें। जीरो पे देखो बच्चा पार्टी वैल्यू जीरो होती है, और पॉजिटिव पे सिग्नम की वैल्यू देखो भाई वन होती है। ठीक है, अब यहां पे ध्यान दो, यहां पे भाई देखो ओपन दिखाएंगे, ये देखो भैया ओपन दिखाया है। ओपन का मतलब क्या है, ओपन का मतलब ये है कि यहां पे जो वैल्यू है जीरो पे वो ये वाली है, जहां पे देखो भाई मैं ये बना रहा हूं, देखो पोल्का डॉट्स बना रहा हूं, बात क्लियर हो रही है, जहां पे मैं ये बना रहा हूं, ठीक है भाई। और साथ में आपको पता है हल्का सा अगर आप आगे बढ़ोगे एक्स एक्सिस में तो उस टाइम क्या होगा, उस टाइम बच्चा पार्टी वैल्यू कौन सी आएगी, मैंने कहा सर वन आने लगेगी। ये कौन सी लाइन है सर, ये देखो प्लस वन वाली लाइन है, एकदम सही बात है।
उसके बाद क्या है सर, मैंने कहा यहाँ पे ध्यान दीजिए, ठीक है, ये देखो ऐसे होगा। नेगेटिव पे वैल्यू क्या आएगी सर, मैंने कहा देखो बच्चा नेगेटिव पे वैल्यू आएगी माइनस वन, ठीक है सर। अब अगर बच्चा पार्टी कोई आपसे डोमेन पूछता है तो सर इसकी डोमेन क्या है, मैंने कहा देखो बच्चा पार्टी ये जो सिग्नम होता है ये हर नंबर पे डिफाइन होता है। आप इसमें एक्स बच्चा पार्टी कुछ भी पुट कर सकते हो, आपका मन, आप एक्स को टू पुट करो, हाँ उस टाइम आंसर वन आएगा। आपकी मर्जी एक्स को जीरो पुट करो तो आंसर जीरो आएगा, आपकी मर्जी एक्स को माइनस हंड्रेड पुट करो तो आंसर माइनस वन आएगा। इन शॉर्ट कंसेप्ट की ऐसी की तैसी। ये ग्राफ आपको याद होना चाहिए कि देखो यहाँ पे ओपन है, यहाँ पे क्लोज है। क्लोज का मतलब ये वाली वैल्यू लोगे, ये वाली वैल्यू नहीं लोगे। ओपन मतलब कि यहाँ पे गड्ढा है, ये वैल्यू नहीं लोगे, ये वाली वैल्यूज लोगे। अब देखो बच्चा पार्टी लो, लोग इसमें रेंज भी पूछ लेते हैं, तो बताओ भाई साहब रेंज का मतलब क्या होता है? रेंज का मतलब होता है बच्चा party values of y, y की वैल्यूज के बारे में बच्चा पार्टी हम लोग बात करते हैं। तो देखो भाई y की वैल्यूज इसमें क्या क्या है, y या तो देखो माइनस वन है, सही बात है। आउटपुट इसका क्या आता है, आउटपुट इसका क्या आता है, माइनस वन आता है, हाँ, या फिर इसका आउटपुट जीरो आता है, हाँ, या फिर वन आता है। तो रेंज का मतलब बच्चा आउटपुट होता है, और इस केस में आउटपुट सिर्फ क्या आता है, minus one, zero and one. अभी कमेंट करो, तुम्हें तुम्हारे करियर की कसम है, ध्यान रखो कि हाँ सर ये सारे ग्राफ यहां तक हमको याद हो चुके हैं, हमें यहां तक सारे ग्राफ याद हो चुके हैं, तुम्हें तुम्हारे करियर की कसम है, ये सारे ग्राफ बच्चा पार्टी आपको याद करने हैं। ठीक है सर, ठीक है सर। सर और कोई ग्राफ बता दो कुछ बच रहा हो तो। मैंने कहा देखो भाई ग्राफ तो खूब सारे हैं, धीरे धीरे याद होंगे। ट्रिग्नोमेट्री के मैंने बहुत सारे ग्राफ अभी छोड़े हैं, सेक एक्स नहीं पढ़ाया, कॉसेक एक्स नहीं पढ़ाया, टैन एक्स तक नहीं पढ़ाया, कॉट एक्स तक नहीं पढ़ाया, ये सारे ग्राफ हम लोग ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ेंगे। लेकिन फिलहाल आपको इतने ही ग्राफ याद करने हैं जिससे आपका काम चल जाएगा। ठीक है सर, लास्ट ग्राफ बच्चा देख लो। हाँ सर बता दो। मैंने कहा देखो लास्ट ग्राफ है बच्चा party y equal to mod x का, ठीक है सर। इसका ग्राफ कैसा होता है, मैंने कहा देखो बच्चा इसका ग्राफ जो है वो कुछ देखो ऐसा होता है कि देखो भाई v बनता है, ऐसे आओगे, ठीक है सर, और ऐसे आओगे, एकदम सही। यहाँ पे जैसे आप पहुंचोगे ये आ जाएगा ओरिजिन, ठीक है सर। अब यहाँ पे ध्यान दो भाई, ये ग्राफ देखो यहाँ पे एकदम इन्फिनिटी की ओर जा रहा होता है, यहाँ पे एकदम बच्चा पार्टी देखो माइनस इन्फिनिटी की ओर जा रहा होता है। ठीक है सर, ठीक है। अगर कोई पूछे सर इसका डोमेन बताओ, तो देखो डोमेन का मतलब क्या होता है भाई, क्या क्या इनपुट आप दे सकते हो, तो आपको पता है एक्स आप बच्चा कुछ भी पुट कर सकते हो, ये हमेशा डिफाइन होता है। और हाँ अगर मैं बात करूं रेंज की, तो भैया बताओ रेंज का मतलब क्या है, क्या क्या आउटपुट आता है, तो आपको पता है मॉड में भैया क्या क्या आउटपुट आता है, क्लोज जीरो से ओपन इन्फिनिटी। आपको पता है किस टाइम देखो नोनी आउटपुट आता है, ये नोनी आउटपुट क्या था बच्चा, नॉन नेगेटिव, ठीक है। नोनी का मतलब होता है बच्चा पार्टी नॉन नेगेटिव, यानी नॉन नेगेटिव मतलब क्या, नेगेटिव आउटपुट नहीं आता है, क्लोज जीरो से इन्फिनिटी आता है। ये सारी चीजें आपको ध्यान होनी चाहिए। तो एक बार देख लो बच्चा पार्टी कितना आपको याद रखना है। ये ग्राफ तब तक बनाओ जब तक खून में ना बस जाए। दूसरी चीज, ये ग्राफ तब तक बनाओ जब तक खून में ना बस जाए। ये ग्राफ तब तक बनाओ जब तक खून में ना बस जाए। ये ग्राफ तब तक बनाओ जब तक खून में ना बस जाए। खून में बसा लो, खून में बसा लो, खून में बसा लो, खून में बसा लो। नाउ वेलकम बच्चों Transformation of Graph. तो बच्चों ये जो Transformation of Graph है ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो देखो इसको करने के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट होती है। तो देखो भाई क्या-क्या रिक्वायरमेंट है। जैसे जो फर्स्ट चीज है वो ये है कि y इक्वल टू एफ एक्स का जो ग्राफ है, अभी आप सुनते रहो थोड़ी देर में आपको सब समझ में आएगा। जो भाई y इक्वल टू एफ एक्स का जो ग्राफ है, या तो ये गिवन होगा या फिर आपसे एक्सपेक्ट किया जाएगा कि ये आपको लर्न हो, ठीक है ना भाई। या तो गिवन होगा या फिर आपको लर्न होगा। लर्न कौन से ग्राफ रखने हैं, जो मैं ऑलरेडी पीछे पढ़ा चुका हूं, जो कि अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको पढ़ाया था कि इन सब के ग्राफ आपको याद होने चाहिए, जितने ग्राफ हैं इन्हीं में से कोई एफएक्स आपको दिया जाएगा। अदरवाइज जब आप थोड़े से बड़े हो जाओगे, लाइक जब आप पूरा लिमिट कॉन्टिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी और साथ में जब आप इसके भौकाली सवाल कर रहे होगे, तो उस टाइम बेटा आपको और भी एडिशनल ग्राफ हैं जो आपको गिवन हो सकते हैं, उसमें आपको ट्रांसफॉर्मेशन करना होगा। इन शॉर्ट कोई टेंशन ना लो, या तो सवाल में दिया होगा, दिया होगा तो भाई बहुत बढ़िया, और नहीं दिया होगा तो फिर आपको याद करना है। लेकिन फिलहाल इस पॉइंट पे आपको क्या-क्या याद करना है बच्चा पार्टी, जितने ग्राफ मैंने आपको बोले हुए हैं इस पॉइंट पे आपको उतने ही ग्राफ बच्चा पार्टी याद करना है, ठीक है सर। और बताइए सर। हाँ बेटा, अब देखो भाई साहब इस ग्राफ के बाद में कुछ देखो मैं आपको ट्रिक्स बता रहा हूं कि देखो कौन से ट्रांसफॉर्मेशन में क्या करना होता है। बहुत ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से सुनना। देखो बच्चों, तो भाई ये आता है देखो भाई बाबा का ज्ञान, ठीक है ना। बाबा का ज्ञान भाई बहुत इंपॉर्टेंट है। बाबा का बच्चा पार्टी जो ज्ञान है वो अपरंपार है। बाबा का जो ज्ञान है भाई साहब यही आपको फॉलो करना है पूरे के पूरे ट्रांसफॉर्मेशन में, ठीक है सर। बताओ सर क्या है बाबा का ज्ञान। तो देखो बच्चा पार्टी बाबा का ज्ञान क्या है। मैं सिंपल सी चीज बोल रहा हूं कि अगर कभी भी एक्स में गड़बड़ होगी, बहुत ध्यान से सुनना, एक्स में गड़बड़ होगी तो जो भी कांड करेगा वो y के अबाउट करेगा, जो भी कांड करेगा y के अबाउट करेगा। बस सुनते रहो, ये ऐसी ट्रिक है, बस तू गाना गाएगा और ग्राफ चुटकी बजाते ही बच्चा पार्टी ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। इसलिए भाई साहब बहुत ध्यान से सुनना, तो, तो तुम्हें तुम्हारे करियर की कसम है। ठीक है सर, और बताइए सर। मैंने कहा भाई साहब अगर कभी भी y में गड़बड़ होगी, अच्छा सर हाँ बेटा, अगर कभी भी y में गड़बड़ होगी तो हमेशा भाई x के अबाउट कराएगा, जो कुछ भी आपको कांड कराना है वो देखो x के अबाउट कराएगा। सर कहना क्या चाहते हो? मैंने कहा रुको बेटा थोड़ी देर में क्लियर हो जाएगा, बस सुन लो कि अगर x में गड़बड़ है तो बेटा देखो y के अबाउट करना है, और अगर y में गड़बड़ है तो बेटा जो भी कांड करना है वो देखो बच्चा पार्टी x के अबाउट करना है। और यही भाई साहब परम ज्ञान है, और यही भाई साहब आपको ध्यान रखना है। अगर आपको इतनी चीज पता है, अगर बच्चा पार्टी आपको इतनी चीज पता है तो फिर आप अच्छे से फोड़ दोगे, इसलिए आपको कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ठीक है सर, और बताइए सर। चलो बेटा और बताता हूं। ये बच्चा पार्टी आता है देखो ट्रांसफॉर्मेशन नंबर वन। इसमें क्या होता है भाई, graph of y equal to f x is given. मैं आपसे क्या बोल रहा हूं, ये ग्राफ दिया होगा, या फिर या फिर या फिर आपको ये वाला ग्राफ पता होगा, दो में से बच्चा एक ना एक देखो कांड हो सकता है। And we have to transform it to, और बच्चा पार्टी इसको हमें ट्रांसफॉर्म किसमें करना है, हम लोग को बेटा ट्रांसफॉर्म करना है या तो एफ ऑफ माइनस एक्स में या फिर माइनस एफ एक्स में, और तीसरी चीज क्या है बच्चा, minus f of minus s में। ये भाई साहब पूरे के पूरे कैलकुलस में, पूरे के पूरे math में बहुत ही यूज होता है। तो देखो बच्चा पार्टी हमको कितना फॉलो करना है इसमें, अगर हमें भोकाली बाबा बनना है तो, तो देखो बच्चा पार्टी इसमें हम लोग क्या करते हैं, तो देखो भाई साहब ये जो फर्स्ट वाला ट्रांसफॉर्मेशन है इसका देखो भाई साहब वर्किंग रूल क्या है। इसमें देखो भाई साहब वर्किंग रूल क्या है। हाँ सर बताओ सर क्या वर्किंग रूल है। चलो भाई साहब सबसे पहले मैं इसमें देखो आपको ट्रिक सिखाता हूं, ट्रिक के बाद मैं इसमें कंसेप्ट बताऊंगा। ठीक है सर, तो देखो भाई साहब वर्किंग रूल क्या है। देखो गड़बड़ किसमें हुई है, एक्स में हुई है, एक्स की जगह माइनस एक्स आ गया है, यानी कि गड़बड़ किसमें हुई है बच्चा पार्टी, गड़बड़ हुई है एक्स में। और मैंने आपको क्या बताया हुआ है, जल्दी से लिख दो कि अगर कभी भी एक्स में गड़बड़ होगी तो जो भी कांड करेगा बच्चा पार्टी किसके अबाउट करेगा, वाई के अबाउट करेगा। एकदम भाई साहब घर में बैठ के ये सारे के सारे गाने आपको बोलने हैं, चिल्लाने हैं, और तब तक बोलना है जब तक दिमाग में ना बस जाए। तो देखो बच्चा पार्टी इसका वर्किंग रूल क्या है, इसका वर्किंग रूल ये है कि भाई साहब graph y equal to f x का या तो आपको दिया होगा या तो आपको याद होगा, लेकिन हाँ फिलहाल याद कितने ग्राफ रखने हैं, जितने मैंने अभी आपको इसके पीछे वाली स्लाइड्स में बताए हुए हैं उतने उम्मीद है आपने लिख के बार बार प्रैक्टिस करके एकदम याद कर लिया होगा। और गिवन अगर इसके अलावा कोई ग्राफ आएगा तो आपको गिवन होगा। हाँ इसके बाद का जो Chapter है बच्चा पार्टी जिसमें ट्रिग्नोमेट्री है, उसमें उसमें भाई साहब आपको और भी एडिशनल Graphs बताऊंगा जो आपको याद करने हैं, ठीक है। हटाओ। अब देखो भाई साहब क्या है, आपको साफ समझ में आ रहा है कि फर्स्ट वाले में जो भी गड़बड़ हुई है वो देखो भाई साहब एक्स में गड़बड़ हुई है। हाँ सर बिल्कुल सही बेटा, ये देखो एक्स में गड़बड़ हुई है, एकदम सही है बेटा। तो भाई साहब देखो क्या होता है, आपको क्या करना होता है, ग्राफ की फोटो खींच दो अबाउट वाई एक्सिस। तो देखो भाई साहब एक्स में गड़बड़ है तो हम लोग क्या बोलेंगे भैया कि y equal to F x के ग्राफ को, ठीक है, y equal to F x के ग्राफ को y axis के अबाउट रिफ्लेक्ट कर दो, y axis के अबाउट रिफ्लेक्ट कर दो, ठीक है भैया, लिख दो इसमें जल्दी से रिफ्लेक्ट कर दो, ठीक है सर, ठीक है सर। हाँ बेटा आपको क्या करना है, आपको y axis के अबाउट क्या कर देना है, पूरे के पूरे ग्राफ को रिफ्लेक्ट कर देना है, ठीक है। या फिर अंग्रेजी में क्या लिखोगे बेटा, रिफ्लेक्ट, बहुत ध्यान से सुनो, बहुत ध्यान से सुनो, reflect the graph of y equal to f x, reflect the graph of y equal to f x about the y axis, about the y axis. होते सर, हाँ बेटा, होते सर, हाँ बेटा। तो भाई जिसको हिंदी पसंद है हरा देख ले, जिसको अंग्रेजी पसंद है वो भाई साहब सफेद देख ले। सर समझा तो दिए हो सर, लेकिन थोड़ा बहुत सर कमी लग रही है, चिंता मत करो बेटा, यहां ध्यान दो। जैसे बच्चा पार्टी मैंने आपसे बोला, ठीक है ना, देखो क्वेश्चन आया इसमें, क्वेश्चन ये आया कि भाई आपको एफ एक्स का ग्राफ बोला गया इक्वल टू साइन एक्स, ठीक है सर, इसका ग्राफ सर हमने पीछे बनाया हुआ है। अब आपको पता है कि देखो भैया साइन एक्स का ग्राफ तो नेवर एंडिंग है, नेवर एंडिंग है, बहुत भैया देखो लंबा चौड़ा बनता रहता है, लंबा चौड़ा बनता रहता है। तो देखो एक हम भैया क्या करते हैं इसमें, देखो आपको करना क्या है, आपको करना है स्केच, ऐसे लिख के आएगा भाई किसका ग्राफ बनाना है, sketch graph of f f of minus x बराबर क्या होगा बच्चा, ये क्या हो जाएगा एफ ऑफ माइनस एक्स क्या हो जाएगा बेटा, साइन ऑफ माइनस एक्स, ठीक है ना यार। देखो इसको रीड कैसे करते हैं, इसको देखो रीड ऐसे बच्चा पार्टी हम लोग करते हैं कि आपको जो एफ एक्स है वो दिया हुआ है साइन एक्स, यानी एफ ऑफ माइनस एक्स का मतलब क्या है बच्चा, आपको एक्स की जगह पुट कर देना है माइनस एक्स। तो देखो एक्स की जगह माइनस एक्स है तो देखो यहां पे एक्स था उसकी जगह हमने पुट कर दिया माइनस एक्स, मतलब बच्चा पार्टी आपको साइन ऑफ माइनस एक्स का ग्राफ बनाना है, ठीक है सर। बताओ सर कैसे बनता है, बहुत ध्यान से देखना, अरे लाइन ही बहुत बेकार बन रही है। देखो भाई यहां पे जल्दी आ जाओ ओते सर, यहां पे जल्दी आ जाओ ओते सर। तो देखो भाई साहब साइन एक्स का ग्राफ हम लोग कैसे बनाते हैं, ऐसे बनता है, अगर आपको याद हो तो देखो भाई साइन एक्स का ग्राफ देखो ऐसे बनता ही जा रहा होगा, ठीक है। ये जो साइन एक्स का ग्राफ है ये देखो भाई साहब देखो बनता ही जा रहा होगा, एकदम सही बात है, साइन एक्स का ग्राफ बनता ही जा रहा होगा। यहाँ बेटा ये क्या है, ओरिजिन है, ये क्या है बट्टे, बच्चे, बट्टे बोल रहा हूं बच्चे, ये कितना हो जाएगा भाई टू पाई, ये कितना हो जाएगा थ्री पाई, यहां पहुंचेगा कितना हो जाएगा माइनस पाई, यहां पहुंचेगा कितना हो जाएगा माइनस टू पाई। तो देखो ग्राफ तो ये भैया नेवर एंडिंग बनने वाला है। ये देखो सारे पॉइंट्स मैंने मार्क कर लिए हैं, ठीक है सर। अब क्या करना है, मैंने कहा देखो भाई आपको साइन ऑफ माइनस एक्स बनाना है, एकदम सही बात है सर। तो देखो भाई साहब साइन ऑफ माइनस एक्स का ग्राफ मैं देखो पिंक से बनाऊंगा, ठीक है। तो देखो भाई साहब हम लोग क्या करते हैं, वाई को देखो शीशा मान लेते हैं, ठीक है ना, वाई में मानो भाई शीशा लगा हुआ है, ठीक है। ये देखो भैया शीशा है वाई एक्सिस, ओते सर ओते सर ओते सर, मैंने कहा हाँ बेटा। अब यहां पे ध्यान दो बेटा, अब देखो यार कैसे फोटो बनाते हैं। ये जो चीज है आपको पता है, ये जो इतना पोर्शन है इसका देखो ग्राफ ऐसे बनेगा। हाँ देखो भाई इसमें ज्यादा हीरो ना बनना कि एक साथ रिफ्लेक्ट करा दिया, अभी आप एकदम बच्चे हो तो देखो शुरू शुरू में गलती हो सकती है। तो देखो आपको क्या करना है मेरे क्यूट से बच्चों, आप पार्ट वाइज बनाओ। पहले देखो इतने का मैं बना रहा हूं, इतने का, तो देखो इतने का रिफ्लेक्शन क्या हो जाएगा मेरे क्यूट से बच्चों, इतने का रिफ्लेक्शन हो जाएगा, अरे बन जा रे, हाँ ऐसा बन जाएगा। क्या मानते हो? अब ये ना बोलना सर ये थोड़ा पतला है थोड़ा चौड़ा है, मतलब मेरी भावनाओं को समझो बेटा। मैंने कहा इतने का जो है रिफ्लेक्शन जो है, जो जो भैया यहाँ पे सफेद बना हुआ है उसका देखो रिफ्लेक्शन ये होगा। फिर भाई साहब इतने का रिफ्लेक्शन देखना, इतने का रिफ्लेक्शन क्या होगा बच्चा पार्टी, ये होगा, ठीक है भाई सर थोड़ा अच्छे से बनाओ रिफ्लेक्शन लगे तो, हाँ बेटा। फिर क्या होगा, इतने का रिफ्लेक्शन देखा जाए, इतने का रिफ्लेक्शन बच्चा पार्टी ऐसा होगा, ठीक है। और ये जो भाई नीचे जा रहा है ये भी देखो रिफ्लेक्शन ऐसे होगा। तो देखो मैंने क्या करा बच्चा पार्टी, ये जो था ये था, वैसे आपको पता है बच्चा पार्टी ग्राफ आगे भी होगा, मतलब मैंने भाई इतने का रिफ्लेक्शन देखो पिंकी में देखो ऐसे बना लिया है, ठीक है सर। क्या इसके आगे इसका रिफ्लेक्शन नहीं आएगा? मैंने कहा बेटा आएगा, लेकिन उसको हम नहीं बना रहे हैं। कहां तक बनाओगे, कहां तक बनाओगे, माइनस इंफिनिटी तक बनाओगे क्या? हाँ सर। अब ध्यान दो, अब भाई साहब ये सफेदू का रिफ्लेक्शन, अब देखो जितने लेफ्ट वाला ग्राफ था उसका रिफ्लेक्शन, तो सर ये ऐसा, हाँ ये ऐसा, ये सर ऐसा, और ये सर देखो ऐसे सर बनता रहेगा। मैंने कहा हाँ बेटा। तो देखो भाई साहब ये जो पिंक वाला जो ग्राफ है ना, ये पिंक वाला ग्राफ जितना आप देख रहे हो मेरे क्यूट से सुंदर से बच्चों, आई लव यू ऑल, ये बेटा देखो पिंक वाला ग्राफ होगा साइन ऑफ माइनस एक्स का, और यही आपसे बच्चा पार्टी पूछा गया था, ठीक है। सफेद वाला ग्राफ हमारा आंसर नहीं है। अगर कोई पूछेगा कि कौन सा graph sine of minus x का है तो ओनली पिंक ग्राफ है, ध्यान रखना ओनली पिंक ग्राफ है। और ये सफेद ग्राफ किसका है अगर कोई पूछे तो आप बोल सकते हो सर ये जो सफेद वाला जो ग्राफ दिख रहा है ये सर साइन एक्स का है। तो देखो बच्चा पार्टी एकदम देखिए आपके पास सिंपल सा रूल आया। अब आपको इससे ज्यादा फालतू में बच्चा ओवर थिंक नहीं करना है। आपके पास ये आया है कि जब भी कभी बच्चा देखो एक्स में गड़बड़ होगी, देखो एक्स में हुई है गड़बड़, तो उस टाइम देखो हम लोग क्या करते हैं मेरे क्यूट से बच्चों, उस टाइम बच्चा पार्टी हम लोग y के अबाउट ग्राफ को रिफ्लेक्ट करा देते हैं, उसकी इमेज बना देते हैं, ठीक है बच्चा पार्टी। तो देख लो इमेज मैंने बनाई है, पहले सफेद वाले, अब ये देखो भैया सफेद वाले का ही रिफ्लेक्शन बनाना है, तो मैंने इस सफेद वाले का रिफ्लेक्शन ये बनाया हुआ है पिंक वाला, और ये जो बच्चा सफेद वाला है इसका रिफ्लेक्शन ये देखो बनाया हुआ है पिंक वाला। और बच्चा पार्टी आपको ये कंसेप्ट आना ही चाहिए। अब देखो भाई साहब आता है इसका रीजन, ठीक है, रीजन, रीजन क्या है कि सर हम लोग इसका देखो रिफ्लेक्शन ही बना रहे हैं। देखो भाई साहब रीजन ये है बच्चा पार्टी कि देखो एफ एक्स की जगह एफ ऑफ माइनस एक्स हो गया है, ठीक है सर, ध्यान से सुनते रहो, ये लेक्चर सुनो, सुनते रहो, आखिरी तक सब क्लियर हो जाएगा, इसलिए चिंता मत करना। अगर बच्चा पार्टी इसका आपको रीजन देखना है तो देखो पहले जो वैल्यू, मानो कि पहले x में यहां पे मैं कुछ टू पुट कर रहा था, तो इसकी वैल्यू क्या आती, ये बेटा देखो साइन ऑफ टू आती। अब बताओ जब x to था तब यहां पे वैल्यू साइन टू आती। अब बताओ यहां पे हम लोग साइन टू बताओ कैसे क्रिएट कर सकते हैं, हम लोग x को पुट कर दें माइनस टू, तब यहां बनेगा साइन ऑफ टू। ओते सर हाँ बेटा, मतलब पहले बेटा साइन एक्स के केस में वैल्यू साइन टू कब आ रही थी, वैल्यू साइन टू, ध्यान रखना यहाँ पे एंगल टू है, डिग्री रेडियन क्या है ये हम नहीं सोच रहे हैं, ठीक है ना, इसके बारे में ज्यादा नहीं सोचते अभी, हम लोग ट्रिग्नोमेट्री में सोचेंगे, ठीक है। फिलहाल मानो इनपुट गया बच्चा x बराबर टू, ठीक है, तो यहां पे भाई साहब साइन टू वैल्यू आई। अब आप ये जानते हो कि यहां पे साइन टू वैल्यू कैसे बनेगी, x to पे थोड़ा ना बनेगी, वही वैल्यू क्या बनेगी भाई साहब, sine of x of minus two पे साइन टू बनेगा, जब आप x यहां पे माइनस टू पुट करोगे। मानते हो कि नहीं मानते हो, तुरंत अभी टाइम स्टैम्प लगा के कमेंट करो, मानते हैं एक्टिवली एकदम भाई साहब यहां पे आपको पार्टिसिपेट करना है। ठीक है सर, ठीक है सर, हाँ बेटा, ठीक है सर, ठीक है सर, हाँ बेटा। यानी कि देखो बच्चा पार्टी आपको समझ में आ गया इसका देखो रीजन क्या है। रीजन ये है कि बेटा अगर मैं दोनों ग्राफ को देखूं, ठीक है ना यार, यहां पे ध्यान दो, रीजन से ज्यादा है भाई ग्राफ बनाना आना चाहिए आपको, भाई ये गाना आना चाहिए। रीजन तो भाई हजारों लोग जानते हैं, लेकिन भाई ग्राफ हर कोई थोड़ा ना बना पाता है। अब जैसे भाई साहब यहाँ पे देखो मैं साइन एक्स का ऊपर ग्राफ लिया है, नीचे मानो कि मैं साइन ऑफ माइनस एक्स के बारे में बात कर रहा हूं। यहाँ पे बच्चा पार्टी सब लोग ध्यान देना, ठीक है। अब देखो यार यहां पे जो वैल्यू x बराबर टू पे आ रही होगी, यहां पे वही वैल्यू x बराबर माइनस टू पे आ रही होगी। पुट करके देख लो भाई, x को टू पुट किया साइन टू आया, x को माइनस टू पुट किया तब बेटा देखो यहां पे साइन टू आया। अब बताओ यहां पे जो वैल्यू, यहां पे बेटा जो वैल्यू है x बराबर थ्री पे मिल रही होगी, जरा कोई यहां पे गेस मारेगा कि x बराबर थ्री पे क्या वैल्यू मिल रही है? सबको पता है यहां पे मिल रही होगी बेटा साइन ऑफ थ्री, और साथ में यहां पे वही वैल्यू बच्चा पार्टी कब मिल रही है, जब x की वैल्यू कितनी बेटा माइनस थ्री। देखो आप x को जैसे माइनस थ्री पुट करोगे तो यहां पे क्या आ जाएगा साइन ऑफ थ्री। मतलब देखो कुछ ऐसा है, यहां पे देखो ओरिजिन बैठा हुआ है, यहां मानो मेरी छाती में यहां पे देखो ओरिजिन है, तो भाई साहब साइन एक्स जो काम टू पे कर रहा है वही यहाँ पे टू होगा, ये आपके लिए राइट है लेफ्ट है क्या है, मेरे ख्याल से लेफ्ट, ये राइट होगा, ठीक है, ये आपके लिए लेफ्ट होगा, यहाँ पे अच्छा ऐसे करके ये आपके लिए लेफ्ट होगा। तो देखो फिर से भाई ये ओरिजिन है, यानी कि जो भाई साहब साइन एक्स माइनस टू पे कर रहा है वही sine of minus x two पे कर रहा है, जो sine of minus x two पे कर रहा है, साइन ऑफ जो माइनस एक्स टू पे कर रहा है वही साइन ऑफ, समझ में आ रहा है, जो चीज समथिंग गुचड़ मुचुड़ पे कर रही है वही साइन वाली चीज माइनस गुचड़ मुचुड़ पे कर रही है। फील नहीं हो रहा होगा, अगर नहीं फील हो रहा है तब भी देखो कोई टेंशन की बात नहीं है। सिंपल चीज मैं आपको जो बोलना चाहता हूं, बीच में थोड़े कंफ्यूज हो गए, मैंने <laughs> वर्ड्स में पता नहीं मैंने क्या बोल दिया था। तो देखो जो काम ये सेवन पे करेगा वही काम ये बच्चा पार्टी माइनस सेवन पे करेगा, जो काम ये माइनस सेवन पे करेगा वही ये काम भाई साहब साइन ऑफ सेवन पे करेगा, ठीक है ना। यहाँ साइन ऑफ माइनस सेवन कब आएगा, जब एक्स माइनस सेवन है, और यहां पे साइन ऑफ माइनस सेवन कब आएगा, जब साइन में एक्स सेवन है। मतलब सर ये देखो सिमेट्रिक ग्राफ है, ये सर देखो सिमेट्रिक ग्राफ है, किसके अबाउट सिमेट्रिक ग्राफ है सर, ये सिमेट्रिक ग्राफ है about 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 y axis, about y axis, ठीक है बच्चा पार्टी। तो देखो अगर आपको रीजन क्लियर है तो ठीक है, जरूरी नहीं कि बच्चा आप रीजन देखो अभी समझ पाओ, कोई टेंशन नहीं। अगर रीजन नहीं समझ में आ रहा है, फील नहीं कर पा रहे हो, तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम अगर आपको रीजन समझ में आ गया तो अभी टाइम स्टैम्प लगा के लिखो, हाँ सर रीजन समझ में आ गया। और दूसरा, बाबा की ट्रिक भाई साहब कभी गलत नहीं होती है, ठीक है ना, बाबा की ट्रिक देखो कभी गलत नहीं होती है। वैसे मुझे कायदे से ट्रिक से पहले आपको कंसेप्ट बताना चाहिए था, मैंने पहले आपको क्या बताया, मैंने ट्रिक बताया, उसके बाद मैंने आपको कंसेप्ट बताया। लेकिन देखो ये कोई टेंशन की बात नहीं है, सिंपल देखो आपको वर्किंग रूल ये ध्यान रखना है कि भाई साहब एक्स में देखो गड़बड़ हुई है तो इसका मतलब क्या है, एफ एक्स के ग्राफ को, को वाई एक्सिस के अबाउट आपको क्या करना है बच्चा पार्टी, रिफ्लेक्ट करना है, आपको उसकी फोटो खींचनी है। मैं इसको बोलता हूं फोटो खींचना, ठीक है बच्चा पार्टी, तो इसको याद करो। चलो बेटा नेक्स्ट ग्राफ देखो, बिल्कुल टेंशन मत लेना, प्लीज आगे बढ़ते रहो, प्लीज आगे बढ़ते रहो। अब देखो भाई साहब, जैसे मैं आपसे बोलूं कि आपको एक ग्राफ दिया हुआ है gx इक्वल्स टू ई की पावर x, और आपसे बोला गया कि कौन सा ग्राफ आपको स्केच करना है, तो देखो आपको स्केच करना है g ऑफ माइनस एक्स, मतलब ये क्या है बेटा, e ऑफ माइनस एक्स। अब देखो जिसको रीजन पता है ठीक है, गुड। अगर आपको बच्चा पार्टी इतना भी रीजन पता लग गया, पूरा लेक्चर देखना, ऐसा हो सकता है कुछ कुछ पॉइंट्स पे आप बेहोश हो, लेकिन भाई साहब बाबा की ट्रिक अगर आपको समझ में आ रही कैसे अप्लाई करना है, तो भाई आपका काम हो जा रहा है। मेरी बात समझ में आ रही है ना यार? अब यहां पे ध्यान दो, जैसे भाई साहब ये सवाल आया, ठीक है ना यार। अब देखो भाई साहब सिंपल है, बाबा का देखो ज्ञान क्या है, बाबा का ज्ञान ये है कि सर देखो एक्स में गड़बड़ हुई है। मैंने कहा हाँ। अब सर अगर मानो कि एक्स में गड़बड़ हुई है, इसका मतलब क्या है, इसकी फोटो किसके अबाउट खींचेगा सर, वाई एक्सिस के अबाउट खींचेगा। वेरी गुड। अब यहां पे बच्चा पार्टी ध्यान दो, जैसे आप e की पावर x का, जैसे बच्चा पार्टी आप देखो ग्राफ बनाओगे तो देखो e की पावर x का आप ग्राफ कैसे बनाओगे, देखो सर ऐसे कुछ बनेगा Y इक्वल्स टू e की पावर x का ग्राफ क्यों सर? ये आपने पीछे पेजेस में हमको याद कराया है, एकदम सही। अब आपको बताओ किसका बनाना है बच्चा, g ऑफ माइनस एक्स मतलब e ऑफ माइनस एक्स, यानी सर x में गड़बड़ हुई है। तो देखो यहां पे मानो भाई शीशा रखा हुआ है, तो देखो इतने की पहले फोटो खींचो, तो बताओ इतने की फोटो कैसी होगी बेटा? फोटो खींचना सीखो, लोग ये भी नहीं सीख पाते हैं, इसलिए भाई देखो कैसे इसकी फोटो खींचेगी। ये ऐसा है, हाँ सर, इसका मतलब ये है कि इसका देखो फोटो ऐसे खींचेगी, दिख रहा है ना? अगर भाई यहां तुम शीशे के सामने खड़ा है ये इंसान ऐसे जा रहा है तो उसकी फोटो ऐसी ही तो होती है, ऐसी ही होती है उसकी फोटो। मतलब आपको बच्चा रिफ्लेक्शन बनाना आना चाहिए, रिफ्लेक्शन बनाना जरूर आना चाहिए। अब देख लो भाई इतने का पोर्शन की फोटो ये बन गई, अब इधर आओ, इतने पोर्शन की फोटो देखो कुछ ऐसे बनेगी। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि एकदम आप भाई साहब देखो पिकासो जैसा ग्राफ बनाओ, मैं ये बोल रहा हूं कि आपको एक टेंटेटिव ग्राफ बना लेना है। और देखो यही बच्चा पार्टी हमारा आंसर है, यही ग्राफ किसका है, यही ग्राफ है e की पावर माइनस एक्स का। अब देखो बच्चों नेक्स्ट जैसे आपको मैंने दे दिया कि भाई एक ना एफ एक्स है, एफ एक्स की वैल्यू बच्चा पार्टी है एल एन एक्स, और आपसे कहा जाए कि आपको बच्चा पार्टी स्केच करना है ग्राफ किसका, L N of minus x का, बिल्कुल सही। तो देखो बच्चा पार्टी आपको कैसे चीजों को देखना सीखना है, एकदम बेटा रजिस्टर और पेन आपके हाथ में होना चाहिए। जो जो चीज मैं बोल रहा हूं आप वीडियो पॉज करो, मेरी ट्रिक लगाओ, ग्राफ बनाओ, मुझसे मैच करो। स्टार्टिंग में क्योंकि गलतियां जरूर होंगी, ठीक है ना यार, लेकिन आप लगे रहोगे लगे रहोगे लगे रहोगे लगे रहोगे, एकदम बिल्कुल जुनून के साथ एक एक सवाल बनाते रहोगे तो एक टाइम आएगा कि आपको सारे ग्राफ आप चुटकी बजाते ही बना लिया करोगे, ठीक है। अब यहां पे बच्चा पार्टी सब लोग ध्यान देना, जैसे देखो आपको एल एन एक्स की देखो यहाँ पे बातचीत करी गई है, तो आपको ये पता है कि जो एल एन एक्स है इसका ग्राफ कैसा होगा बेटा, इसका ग्राफ देखो कुछ ऐसा होगा, क्योंकि देखो जो एल एन एक्स होता है बच्चा पार्टी उसमें बेस क्या होता है, बेस सर होता है ई, और जो ई है सर इसका वैल्यू होता है ग्रेटर देन वन, यानी कि सर ये देखो इंक्रीजिंग ग्राफ ही बनेगा। एकदम सही बात है मेरे क्यूट से बच्चे, ये पॉइंट मैंने याद कराया था, आपको याद होगा, ये पॉइंट होता है वन कॉमा जीरो। अब सर क्या करना है, मैंने बोला देखो बेटा अब आपको बनाना है L N of minus x का ग्राफ, यानी कि sir L N of minus x का ग्राफ हम लोग कैसे बनाते हैं। मैंने कहा देखो भाई यहां पे लगा है शीशा, बिल्कुल सही बात है। अब देखो इसका रिफ्लेक्शन, इसकी फोटो खींचनी है, मेरी फोटो खींचने का मतलब क्या होता है भाई, मेरे, मेरे को इसका रिफ्लेक्शन बनाना है। तो देखो ये कोई ऐसी चीज है, तो देखो शीशे में वो ऐसा ही तो बन रहा होगा। बेटा प्लीज बता दो कि मानते हो, प्लीज कमेंट कर दो यहाँ पे इस टाइम स्टैम्प पे कि आपको समझ में आ रहा है। मुझे समझ में तो आए कि आपको चीज समझ में आ रही कि नहीं आ रही। हाँ अब आपको ये लग रहा होगा कि दोनों देखो एक दूसरे से सिमेट्रिकल नहीं लग रहे हैं, ये थोड़ा अजीब सा लग रहा है, मोटा, ये पतला लग रहा है, तो बेटा इट्स फाइन, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन हाँ मेरा आइडिया समझो कि हाँ ये दोनों एकदम एकदम आइडेंटिकल टाइप के दिख रहे होंगे, लेकिन एक दूसरे की भाई मिरर इमेजेस हैं, ठीक है भाई। तो देखो मैंने बहुत अंग्रेजी यूज कर ली, ऐसी की तैसी x की जगह हुआ क्या है, हमको पता है बच्चा पार्टी कि हम यहाँ से यहाँ तक कैसे पहुँचे हैं। मैंने कहा सर देखो हमने x की जगह रिप्लेस किया है माइनस ऑफ x को, यानी कि जब भी कभी x में गड़बड़ होती है तो भाई हम लोग y के अबाउट रिफ्लेक्शन बनाते हैं। अगर आपको इतना समझ में आ गया है तो देखो हमारा काम चल गया है। तुरंत कमेंट कर दो हाँ सर समझ में आ गया। आप जरूर ये कमेंट करो तब मुझे समझ में आएगा कि आपको कैसे पढ़ाना है कैसे नहीं पढ़ाना है। ठीक है बच्चा पार्टी, चलो बेटा नेक्स्ट चीज देखते हैं। हाँ सर नेक्स्ट चीज बता दो। अब देखो भाई इसमें एक और ट्रांसफॉर्मेशन जो फेमस है वो है बेटा देखो माइनस एफ एक्स। अब की बार देखा जाए पूरे के पूरे फंक्शन में गड़बड़ हुई है, इसको मैं बोलता हूं बेटा वाई में गड़बड़ होना, सही बात है, पूरा के पूरे फंक्शन में हुई है। यहां पे गड़बड़ एक्स की जगह माइनस एक्स था, यहां पे एफ एक्स में पूरे में बेटा माइनस से मल्टीप्लाई हो गया है। अब देखो भाई अगर मैं इसको लॉजिकली बाप को समझाऊं तो मैं ऐसा बोल सकता हूं, सर क्या बोल सकते हो? मैं ऐसा बोल सकता हूं कि देखो भाई पहले पहले अगर एफ एक्स की वैल्यू टू थी, अगर बच्चा पार्टी पहले एफ एक्स की वैल्यू टू थी तो अब बेटा यहां पे माइनस टू आने लगेगा। हाँ सर एकदम सही बात है सर, पहले टू था एफ एक्स तो y इक्वल टू टू आ रहा था, y इक्वल टू टू आ रहा था यहां पे, अगर मानो एफ एक्स टू था। अब y इक्वल टू क्या आने लगेगा बेटा, माइनस टू। मतलब सर क्या हो रहा है, मैंने कहा देखो भाई पॉजिटिव से नेगेटिव, और अगर पहले ये माइनस टू आ रहा था तो फिर समझ गए ना, अगर ये y माइनस टू है तो ये माइनस एफ एक्स है, तो y अगर एफ एक्स माइनस टू है, समझ लो y इक्वल टू माइनस टू, मतलब एफ एक्स की वैल्यू माइनस टू यहां पुट किया तो माइनस ऑफ माइनस टू होता है प्लस टू। इन शॉर्ट पहले एफ एक्स अगर पॉजिटिव, पहले y equal to F x अगर पॉजिटिव था तो y इक्वल टू ये नेगेटिव आने लगा, मतलब पॉजिटिव हो गया नेगेटिव और नेगेटिव हो गया पॉजिटिव। अच्छा सर, हाँ बेटा, अगर पहले y इक्वल टू टू था तो अब y इक्वल टू माइनस टू हो जाएगा, पहले y इक्वल टू सेवन था तो y इक्वल टू माइनस सेवन आ जाएगा, यहाँ पे y इक्वल टू माइनस फोर था तो यहाँ पुट करते माइनस और माइनस फोर कितना हो जाएगा बेटा, फोर हो जाएगा। मतलब पॉजिटिव बना नेगेटिव, नेगेटिव बना बच्चा पार्टी पॉजिटिव। ओके सर, और बताइए सर। तो देखो भाई साहब, जैसे भाई देखो इस ट्रांसफॉर्मेशन में हम लोग क्या करते हैं, अगर किसी ने कहा भाई टी वन टू ट्रांसफॉर्मेशन बताओ, तो देखो हम लोग क्या करते हैं, मैं इसको बोलूंगा बेटा एफ एक्स की जगह हो क्या रहा है, मैंने कहा सर देखो माइनस एफ एक्स हो जा रहा है। मैंने कहा ओते हाँ सर। इसको हम क्या बोलते हैं, पूरे फंक्शन में गड़बड़। पूरे फंक्शन में गड़बड़ का मतलब क्या होता है मेरा बच्चा, इसका मतलब होता है y में गड़बड़। यानी कि हम लोग इस, इस टाइम क्या करते हैं भाई, हम लोग x एक्सिस के अबाउट फोटो खींचते हैं। तो देखो भाई अंग्रेजी में आप लिख सकते हो कि reflect the graph of y equal to f x. ध्यान से देख लीजिए आप, reflect the graph of y equal to f x, ठीक है सर। और किसके अबाउट करना है मेरे क्यूट से बच्चों, अबाउट एक्स एक्सिस, हाँ सर अबाउट एक्स एक्सिस, हाँ सर। या फिर या फिर या फिर हम बेटा देखो ऐसे भी बोल सकते हैं कि अपनी हिंदी वाली ट्रिक के अबाउट, के अबाउट क्या भाई, वाई, एक्स के अबाउट फोटो खिंचाओ, ठीक है बच्चा, एक्स के अबाउट रिफ्लेक्ट करो या फोटो खिंचाओ, ये मेरे लिए बेटा देखो सेम टर्म होते हैं, ठीक है ना, फोटो खिंचाओ, हाँ सर एकदम सही है बेटा, ठीक है भाई। तो देखो भाई जैसे हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स करते हैं तो उसके बाद ये चीज आपको और ज्यादा क्लियर हो जाएगी। जैसे बेटा देखो आपको मैंने ये वाला ग्राफ दे दिया मेरे बच्चों, यहाँ पे ध्यान देना। जैसे भाई साहब मैंने बोला आपको ग्राफ बनाना है माइनस ऑफ ई की पावर एक्स का, ठीक है सर। अब देखो भाई आपको इसके लिए देखो कौन सा ग्राफ पता होना चाहिए, पूरी दुनिया जानती है कि इसमें देखो आपको ग्राफ ऐसे पता होना चाहिए। पहले ग्राफ किसका पता होना चाहिए sir, f x equal to क्या, ई की पावर एक्स। अब देखो हो क्या रहा है, एफ एक्स की जगह एक तरह से बेटा क्या हो रहा है, माइनस एफ एक्स लग रहा है, ठीक है। तो देखो यार इसको आप ऐसे ही रीड करते हो कि minus f x equal to e की पावर एक्स, मतलब एक तरह से हो क्या रहा है पूरे फंक्शन में। देखो इसको रीड कैसे करना है, यहाँ पे ध्यान दे देना बच्चा, यहाँ पे देखो इसको रीड कैसे करना है कि पूरे के पूरे फंक्शन में माइनस एफ एक्स हो रहा है, ठीक है भाई साहब, पूरा फंक्शन माइनस से मल्टीप्लाई हो रहा है। यानी कि सर क्या करना है सर, देखो e की पावर x का आपने हमको ग्राफ बनाना सिखाया था, कैसा बनाना सिखाया था सर, ऐसे बनाना सिखाया था, ये था e की पावर x का ग्राफ। अब देखो माइनस ई की पावर x क्या है, ये जो बेटा जो ग्राफ है e की पावर x का, इसको हम लोग बच्चा पार्टी x एक्सिस के अबाउट रिफ्लेक्ट करेंगे, ठीक है सर। अब ये ग्राफ देखो ऐसे जा रहा है, अब मानो बेटा शीशा यहाँ पे लगा हुआ है, अब अगर शीशा यहाँ पे लगा है तो देखो इसकी इमेज ऐसे आएगी, इसकी इमेज ऐसी आएगी, देखो भाई ऐसे इमेज बनने लगेगी, ये हो जाएगा माइनस टाइम्स ऑफ ई की पावर एक्स। मतलब बेटा मेरे गाने ही काम आएंगे, क्योंकि यहाँ पे टोटल कितने हम ट्रांसफॉर्मेशन पढ़ने वाले हैं हम लोग, देखो भाई छह ट्रांसफॉर्मेशन पढ़ने वाले हैं, और किसी के अंदर तीन टाइप हैं, किसी के अंदर चार क्या पांच टाइप हैं, किसी के अंदर भाई दो टाइप हैं। तो आपको मेरे गाने बेटा जरूर याद करने हैं, ठीक है ना यार। तो देखो गाने क्या है, सिंपल चीज है, एक्स की जगह माइनस एक्स, तो भाई साहब इसके अबाउट आपको रिफ्लेक्शन देख लेना है, और पूरे में अगर माइनस से मल्टीप्लाई है तो देखो इसके अबाउट देख लेना है। वाई में गड़बड़ गड़बड़ एक्स के अबाउट रिफ्लेक्शन, एक्स में गड़बड़ तो वाई के अबाउट रिफ्लेक्शन, ठीक है बच्चा पार्टी, ठीक है सर। अब देखो भाई साहब और चीज देखते हैं।
और बता दो सर। अब जैसे भाई देखो मैंने अगर आपसे ये बोला हो कि भाई माइनस एल एन एक्स का ग्राफ बनाओ, तो देखो ये वाला ग्राफ कैसे क्रिएट किया गया होगा, सबको पता है ये ग्राफ ऐसे क्रिएट किया होगा बेटा, अगर f x equals to L N of x है तो देखो आपको क्या करना है, माइनस एफ एक्स जैसे इसमें करोगे तो आपको पता है कौन सा ग्राफ आने लगेगा मेरे क्यूट से बच्चों, ये आने लगेगा माइनस एल एन एक्स का ग्राफ। ठीक है बच्चा पार्टी, अब यहां पे ध्यान दो तो देखो भाई एल एन एक्स का ग्राफ बना दो जल्दी से। तो देखो भाई एल एन एक्स का ग्राफ कैसा होता है, तो देखो पिंकी ग्राफ बना रहा हूं एल एन एक्स का, तो देखो दुनिया जानती है कि एल एन एक्स का ग्राफ देखो भाई साहब ऐसा होता है। This is the graph of L N x, मतलब ये सारी चीजें आपको याद होनी चाहिए। अब देख लो बच्चा पार्टी, नेक्स्ट चीज क्या होगी, नेक्स्ट चीज क्या है सर, ग्रीन वाला ग्राफ। अब देखो भाई गड़बड़ किसमें हुई, पूरे के पूरे FUNCTION में। पूरे के पूरे FUNCTION में गड़बड़ होने का मतलब क्या है, पूरे के पूरे FUNCTION में गड़बड़ होने का मतलब भाई वाई में गड़बड़ हुई। ऐसे ही हम इसको इंटरप्रेट करते हैं, आप कैसे भी इंटरप्रेट करते हो दुनिया को कोई मतलब नहीं है। एक्स की जगह माइनस एक्स, एक्स में गड़बड़ मतलब वाई के अबाउट फोटो खींचो, और पूरे FUNCTION में माइनस से मल्टीप्लाई का मतलब क्या है बेटा, वाई में गड़बड़ मतलब एक्स के अबाउट फोटो खींचो। अब देखो भाई जैसे ये ग्राफ बना हुआ है तो देखो अब इसकी कैसे इमेज लोगे। अब देखो जब भी कभी देखो यार ऐसी इमेज लेनी तो देखो पार्ट वाइज लो, आप कंफ्यूज मत हो। कुछ लोग बच्चा इसको डायरेक्ट भी बना लेंगे, आप क्या पता टुकड़ों में बनाओ तो कोई बात नहीं, हम टुकड़ों में बना लेंगे, लेकिन बेटा हमको सही बनाना है। जल्दी टाइम स्टैम्प लगाओ, बोलो हाँ सर सही बनाना है। अब यहां पे ध्यान दो, यहां जैसे पहुंचेंगे तो देखो ये ग्राफ क्या, नीचे वाले एक फोटो, ऊपर वाला पिंकी भूल जाओ, यहां जैसे है तुमने कहा सर शीशा रखा है तो इसकी इमेज ऐसे बनेगी, सही बात है। फिर क्या है सर इसकी इमेज बन गई, अब देखो इसकी इमेज बनानी है तो इसकी इमेज देखो कुछ ऐसे बन जाएगी। तो भाई साहब ये किसका ग्राफ है, ये क्यूट से बच्चों माइनस एल एन एक्स का ग्राफ है, और आपको बच्चा पार्टी इमेज बनानी आनी चाहिए। तो ध्यान देना ये ग्रीन वाला हमारा रिक्वायर्ड ग्राफ है, ये तो भैया हमने ग्राफ एडिशनल सा बना दिया है जो हमने एल एन एक्स का बना दिया है। और मेरे क्यूट से बच्चों, सुंदर से बच्चों, ये पॉइंट क्या होता है, ये देखो सबको पता है कि ये वाला पॉइंट क्या होता है, ये होता है वन कॉमा जीरो। ठीक है सर, तो देखो धीरे धीरे आप बस पूरा लेक्चर देखते रहो, सुनते रहो, आखिरी तक आप इन सब में देखो प्रो हो जाओगे। इसलिए भाई साहब मुझे कोई टेंशन नहीं है, तुम भी टेंशन ना लो। थोड़ा बहुत अटपटा सा अजीब सा आपको लग रहा होगा, ऐसा फीलिंग आ रहा होगा, लेकिन चिंता मत करना, थोड़ी देर में देखो चीजें आपसे होने लगेंगी। ठीक है, अगर अभी हो रही है फिलहाल तो लिख दो हाँ सर अभी भी हो रही है। अब देखो भाई टी वन थ्री क्या है मेरे बच्चा, अब देखो टी वन थ्री में देखो बच्चा पार्टी दो चीजें एक साथ हो रही हैं। सर क्या हो रही हैं, मैंने कहा देखो भाई एफ एक्स का ग्राफ दिया है और देखो दो चीजें एक साथ हो रही हैं कि पूरे FUNCTION में भी भैया ऐसी की तैसी हो रही है और साथ में एक्स में भी ऐसी की तैसी हो रही है। तो देखो इसको हम कैसे ट्रीट करते हैं, इसको बच्चा पार्टी हम देखो ऐसे ट्रीट करते हैं, ऐसे ट्रीट करते हैं कि पहले दिया है एफ एक्स का ग्राफ, ओके सर, फिर क्या करोगे सर एक्स की जगह minus x, f of minus x का ग्राफ बनाओ, और फिर क्या करोगे इसमें बेटा माइनस से पूरा मल्टीप्लाई हो रहा है, मतलब कौन सा टी वन जो बेटा जो सेकंड वाला है वो इसमें हो रहा है, तो minus f of minus एक्स आ रहा है, रुक जाइएगा, वहाँ यहाँ पे एक्स की जगह क्या है बेटा, यहाँ पे है माइनस एक्स। एकदम सही बात है, एकदम सही बात है सर, इसको फॉलो करना है। मैंने कहा हाँ बेटा इसको फॉलो करना है, यहाँ पे कोई गाना नहीं है, ठीक है। ऐसा मत कर देना कि एक्स और वाई के साथ एक साथ रिफ्लेक्शन ले लिया, नहीं वो कर भी नहीं पाओगे, हम भी नहीं, वो भैया कोई नहीं कर पाएगा, एक साथ रिफ्लेक्शन हम नहीं बना पाएंगे। उसके लिए तो साक्षात पिकासो जी महाराज या फिर बहुत ही महान चित्रकार को आना होगा। और math आपको चित्रकार नहीं बना रही है, math आपको लॉजिकली चीजें करा रही है। तो math ने क्या बोला, इसको भाई ऐसे इंटरप्रेट किया जाता है कि पहले एफ एक्स में छेड़खानी एक्स में करो और फिर क्या करो बच्चा पार्टी, इस वाले FUNCTION में छेड़खानी हुई है, ध्यान रखना कुछ लोग इस, इस वाले FUNCTION में छेड़खानी कर देते हैं, नहीं, जब इससे यहां पहुंच गए फिर जब छेड़खानी हुई तब यहां पहुंचे हो। और देखो बच्चा पार्टी इसका देखो दूसरा वे भी होता है। हाँ सर दूसरा वे बताइए सर। मैंने कहा देखो भाई ऐसा कोई रूल नहीं है कि पहले आप एफ एक्स में ये करो फिर ये बनाओ फिर ये बनाओ, आप इसमें स्टेप देखो उल्टे सीधे भी कर सकते हो। पहले आपने क्या करा बेटा, एफ एक्स का ग्राफ था, फिर इससे किसका ग्राफ बनाओ, माइनस एफ एक्स का ग्राफ बनाओ, और फिर क्या करो एक्स की जगह माइनस एफ माइनस एक्स करो तो ये वाला ग्राफ आएगा। मतलब देखो भाई साहब आप इसमें ऑर्डर चेंज कर सकते हो, ऐसा कोई भाई रूल बुक नहीं है कि आपको इसी ऑर्डर से चलना है। तो देख लो भाई साहब मैंने क्या करा, पहले इस, इस वाले FUNCTION में देखो भाई एफ एक्स FUNCTION में मैंने टी वन टू लगा दिया, ठीक है। टी वन टू क्या है जो मैं बहुत देर से बोल रहा हूं, टी वन टू बच्चा पार्टी ये है, ठीक है। टी वन टू क्या है बच्चा पार्टी, ये है T one two minus F X वाला। और उसके बाद में मैंने क्या करा, इस Transformation के बाद मैंने एक्स की जगह माइनस एक्स कर दिया, और हाँ इस FUNCTION में छेड़ा है, ध्यान रखना ओरिजिनल में नहीं, जो ट्रांसफॉर्म होके आया उसमें ये छेड़ा है। तो देखो यार कहने को तुम्हारे दिमाग में इस वक्त बच्चा बहुत चीजें चल रही होंगी, बहुत कंफ्यूज भी हो रहे होगे, बहुत सारे क्वेश्चंस का आपको आंसर चाहिए होगा, लेकिन मैं आपको बात का समराइज बताता हूं, सार बताता हूं। सिंपल चीज अब तक मैंने क्या करी है, पहली रिक्वायरमेंट बच्चा पार्टी कि y इक्वल टू एफ एक्स का ग्राफ आपको पता होना चाहिए। दूसरी रिक्वायरमेंट, हाँ अगर पहली चीज अगर नहीं पता है आपको ग्राफ तो फिर क्या चीज है बच्चा पार्टी, आपको सवाल में दिया होगा कोई अगर अनोखा सा ग्राफ होगा, इन आठ के अलावा अगर कोई ग्राफ होगा तो सवाल में दिया होगा। और हाँ धीरे धीरे से ट्रिगो पढ़ेंगे, क्वाड्रेटिक पढ़ेंगे तो देखो और भी चीजें आपके दिल दिमाग में बसने लगेंगी, इसलिए आपको बिल्कुल ही बच्चा पार्टी चिंता नहीं करनी है। बस यही आठ ग्राफ फिलहाल आज की डेट में यही आठ ग्राफ आप याद करके आगे बढ़ो, ठीक है। तो ये पहली चीज हो गई। दूसरी चीज क्या होती है बच्चा, दूसरी चीज है कि मिरर इमेज बनानी चाहिए, ठीक है। मिरर इमेज कैसे बनाते हो ये आपको पता होना चाहिए कि y के अबाउट कैसे रिफ्लेक्शन ले रहे हैं। टुकड़ों में लो, ए, अगर एक बार में नहीं इमेज बन रही तो भाई साहब बार बार बनाओ, गलती होगी, अपने दिमाग से कहो कि नहीं बेटा ऐसे इमेज बनती है, क्योंकि इमेज बनाना Maths का पार्ट नहीं है, इमेज बनाना बस आपकी सोच का पार्ट है, कैसे बन रही है ये चीज मैंने आपको बताई है। और तीसरा भैया बल्ले बल्ले शावा शावा, बल्ले बल्ले शावा शावा, एक्स की जगह अगर गड़बड़ हुई है तो y के अबाउट है, और y में मतलब पूरे FUNCTION में, y मतलब बच्चा पूरे FUNCTION में हुई है तो देखो x के अबाउट आपको इमेज लेनी है। तो देखो भाई इसका मैं एग्जांपल देता हूं। जैसे बच्चा पार्टी मैंने आपको एक ग्राफ दे दिया, ग्राफ ये दे दिया कि आपको देखो ग्राफ स्केच करना है किसका, Minus L N of minus x का। ओते सर, हाँ बेटा इसका ग्राफ आपको स्केच करना है। तो देखो इसको देख के गिर नहीं पड़ना है। अब देखो आपकी मर्जी, आप कैसे प्रोसीड करना चाहो। तो देखो आप या तो पहले एल एन एक्स है, इससे आप पहुंच जाओ L N of minus x की तरफ, बिल्कुल सही। और इसमें फिर क्या कर दो भाई, आप इसमें देखो टी वन टू लगा दो, हाँ सर, तो ये आ जाएगा minus L N of minus x. ठीक है सर, ये क्या हो रहा है सर? मैंने कहा देखो भाई आपकी मर्जी है, आपने पहले x की जगह क्या कर दिया बच्चा पार्टी, माइनस एक्स कर दिया, तो इसमें पहुंच गए। फिर देखो ये जो चेंज आया ना बच्चा, ये जो बच्चा जो जो देखो फाइनल जो चेंज आया है वो देखो भाई ऐसा चेंज आया है, वो देखो ऐसा चेंज आया है। Okay sir, okay sir, okay sir. अब यहाँ पे जरा ध्यान दो, हाँ अब देखो भाई ये वाला ग्राफ हम लोग बनाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे बच्चा पार्टी ध्यान दो, ऐसे पहुंचे ऐसे पहुंचे। सबसे पहला स्टेप क्या है मेरा बच्चा, आपको देखो एल एन एक्स का ग्राफ बनाना है, इसको पीछे से देख के बना सकते हो, धीरे धीरे याद होगा, ऐसा नहीं है कि एक बार में चीजें याद होंगी। ठीक है सर, एल एन एक्स है। अब सर देखो x की जगह माइनस एक्स है, मतलब सर देखो शुरू में गड़बड़ किसमें हुई, मैंने कहा सर देखो शुरू में गड़बड़ हुई है x में, मतलब सर किसके अबाउट रिफ्लेक्शन लेगा सर, आप y के अबाउट रिफ्लेक्शन ले लो। अच्छा ये एल एन एक्स है, यानी कि सर y है ये, बिल्कुल सही। Y के अबाउट सर रिफ्लेक्शन कैसा होता है सर, देखो y के अबाउट ये रिफ्लेक्शन होता है, ये आ जाएगा L N of minus x. देख रहे हो भाई यहाँ पे शीशा लगा है, तो जो ऐसे खड़ा, तो तुम शीशे के सामने अगर ऐसे खड़े होगे तो यहाँ पे इमेज आपकी देखो ऐसे ही बन रही होगी। अरे दिखाई नहीं मैं, हाँ अगर मानो बेटा यहाँ पे शीशा लगा है और तुम ऐसे खड़े हुए हो, ठीक है, ऐसे खड़े हुए, देख रहे हो ऐसे ऐसे खड़े हो, तो यहाँ पे भी इमेज कैसी बन रही होगी, ऐसी ऐसी बन रही होगी। अगर भाई साहब आप यहाँ पे ऐसे खड़े हुए, देखो ऐसे खड़े हुए, तो यहाँ पे इमेज देखोगे इमेज ऐसी तो बन रही होगी। अब ये देखो ऐसे खड़े हुए हैं, ऐसे ऐसे, ये देखो ग्रीन वाले ऐसा खड़े हुए हैं, यानी यहाँ पे शीशा लगा है, तो इमेज यहाँ पे देखो इसकी भाई ऐसे ही तो तिरछी होके बनेगी। अब ऐसी थोड़ा ना बनेगी, ऐसे बनेगी क्या, बाबूराव का स्टाइल है, ऐसा थोड़ा ना बनेगा बच्चा पार्टी, ऐसे थोड़ा झुकेगी, ऐसे ही झुकेगी। तो वही चीज है भाई, इमेज बनाना ये आपका एक्सपीरियंस है, इमेज बनाना ये आपकी फीलिंग है, इमेज को आपको बनाना है और कंसेप्ट हमको बताना है। तो अगर आप इमेज नहीं बना पा रहे हो तो ये मत बोलना कि ट्रांसफॉर्मेशन नहीं समझ में आया। उसमें आपको बोलना है अरे यार हम तो शीशे के सामने ऐसे खड़े होते हैं, ऐसे कैसे खड़े होते हैं, तो हमको लगता है हमारी इमेज ऐसी बनेगी, ऐसी ऐसी इमेज बनेगी। नारे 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 नारे, तुम अगर शीशे के सामने ऐसे खड़े हो तो जो इमेज भी है ना आपकी ऐसे ही बनेगी, बिल्कुल सेम ऐसी चीज है। अरे सर अब थोड़ा बहुत सर फील हुआ, हाँ बेटा इसी का वेट कर रहे थे।
अब देखो भाई क्या है, अब जैसे आपने L N of minus x बनाया, अब देखो ग्रीन को भूल जाओ, और सच बताऊं मैं तो क्लासेस में क्या करता हूं इसको हटा देता हूं, ले, क्योंकि एल एन एक्स थोड़ा ना बनाना है। अब देखो बच्चा पार्टी, हम लोग L N of minus x तक पहुंच चुके हैं। अब गड़बड़ किसमें हुई है? देखो बेटा, आप पूरे के पूरे फंक्शन में गड़बड़ हुई है। सर पूरे के पूरे फंक्शन में गड़बड़ का मतलब क्या होता है सर? वाई एक्सिस में गड़बड़ हुई है, ठीक है भाई, मतलब सॉरी वाई में गड़बड़ हुई है, वाई एक्सिस में नहीं, वाई में गड़बड़ हुई है। इसका मतलब क्या, इस ग्राफ का आपको क्या करना है बेटा, इस ग्राफ का आपको एक्स एक्सिस के अबाउट रिफ्लेक्शन लेना है। सर सबसे पहले चलो इस नीचे वाले का रिफ्लेक्शन ले रहा हूं मैं, ऐसा बन जाएगा, ठीक है, ये तो क्लियर है यार। अगर आप यहां शीशा ऊपर वाले को भूल जाओ इतनी देर के लिए, ठीक है, बस इतना ध्यान देना, तुम्हें तुम्हारे करियर की कसम है, सिर्फ इतना आपको ध्यान देना है। अब आपको क्लियर इसकी फोटो ऐसी थोड़ी ना बनेगी, साफ दिख रहा है, ये ऐसे जा रहे हैं, ऐसे थोड़ी ना चले जाएंगे भैया, सिमेट्री टाइप की बनती है फोटो, ये ऐसे जा रहा है तो ऐसा ही तो बनेगा, ऐसे ही बन जाएगा थोड़ा सा, बिल्कुल सही। अब देखो भाई ये इमेज मैंने, ये जो इमेज है वो नीचे वाले की बना दी है। अब क्या करना है सर, इस ऊपर वाले को देखो, ये ऐसे ही तो बनेगा, ये ऐसे थोड़ा ना बन जाएगा, ऐसे ऐसे थोड़ा ना बन जाएगा, ऐसे ही बनेगा, ये ऐसे लटके हुए हैं तो ये ऐसे ही बनेंगे। तो ये जो बेटा जो ग्राफ आया है ये है minus L N of minus x का ग्राफ। आई होप बच्चा पार्टी चीजें आपको समझ में आने लगी होंगी, चीजें आपको साथ में बनानी आने लगी होंगी। एक्स में गड़बड़, वाई के अबाउट फोटो, वाई में गड़बड़, एक्स के अबाउट फोटो, दोनों में गड़बड़, हौले हौले धीरे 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 हौले हौले आराम से कर दो। अब देखो यहां पे मैंने ये स्टेप पहले कर दिया, ये बाद में कर दिया। अब आप ऐसे भी कर सकते थे, इसको पहले कर दो उसको बाद में कर दो, जैसा मैंने बताया भाई, जैसा मैंने पीछे बताया। तो भाई अगर किसी ने ये इंटरचेंज करके किया और देखो सेम ग्राफ ब्लू वाला हमारा बेटा आंसर है, मतलब आंसर हमारा ये ब्लू वाला ग्राफ है। अगर किसी ने भाई सेम स्टेप किया है और भाई साहब आपका ब्लू वाला ग्राफ आ गया है तो कमेंट करना हाँ सर, यहां टाइम स्टैम्प लगा के क्या करना है बच्चा, बोलना हाँ सर, ठीक है सर। और बताइए सर, ठीक है बेटा। अब देखो भाई साहब आता है transformation number two. Sir what is transformation number two? हाँ भाई अब देखो भाई ट्रांसफॉर्मेशन नंबर टू क्या होता है कि graph y equal to f x का गिवन होगा। ये भैया बहुत बहुत ओपी ट्रांसफॉर्मेशन है, इसलिए बहुत ध्यान से सुनना, ठीक है सर। सर नहीं दिया होगा तो मतलब इन आठ में से कोई एक होगा, ठीक है सर। अरे आठ ही बनवाए हम, इतनी देर से आठ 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 किए जा रहे हैं, पता चला पीछे ग्राफ ही कम थे। हाँ बेटा आठ थे, ठीक है ना। वैसे अभी क्लास इलेवेंथ एंड होते होते बहुत सारे ग्राफ होंगे, इसमें एडिशनल होगा, लेकिन फिलहाल इतने में ही मैं आपको ट्रांसफॉर्मेशन सिखाऊंगा। अब देखो भाई साहब क्या हुआ, आपको एफ ऑफ मॉड एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो देखो इसको हम लोग रीड कैसे करते हैं, हम लोग इसे ऐसे रीड करते हैं कि भाई एफ एक्स का ग्राफ था, दिया था नहीं दिया था मैं नहीं पता, F of mod x का बच्चा पार्टी हमको देखो ग्राफ बनाना है, और हमने किया क्या है बच्चा पार्टी, x की जगह रिप्लेस किया है बच्चा पार्टी मॉड x को। बिल्कुल सही बात है, हमने कुछ ऐसा किया है। अब देखो भाई साहब क्या है इसमें, अब देखो ये आपको समझ में आ गया। अब कुछ भी हो यहाँ पे एंट्री हमेशा क्या जाएगी सर, नोनी जाएगी, नोनी एंट्री जाएगी, बिल्कुल सही, नॉन नेगेटिव। नोनी मतलब क्या होता है भाई, नॉन नेगेटिव हो जाएगा। मतलब x आप चाहे पॉजिटिव पुट करो, चाहे आप भैया x को आप देखो नेगेटिव पुट करो, लेकिन मॉड लगने से इस मशीन के अंदर, मॉड लगने से FUNCTION के अंदर कभी नेगेटिव वैल्यू नहीं जाएगी। X तुम नेगेटिव पुट करो, मॉड x जूम, मॉड x आएगा येलो, पॉजिटिव हो गया। F कहता है अरे पॉजिटिव आ रहा है, F दूर से देख रहा है, अरे नेगेटिव वैल्यू आ रही है, अरे नेगेटिव वैल्यू आ रही है, अरे अरे अरे, तब तक मॉड आया, झकास, मॉड ने उसको कर दिया पॉजिटिव, एंट्री गई F के अंदर पॉजिटिव। अब भाई साहब यहां पे देखो हुआ क्या, यहां पे ये हुआ कि बच्चा पार्टी मॉड एक्स के आते ही एफ के अंदर नेगेटिव एंट्री आना बंद हो गई। इसका मतलब क्या है, नेगेटिव एंट्री की ऐसी की तैसी हो गई। ओ माय गॉड, तुरु लव। हाँ बेटा आ जाओ, बाबा की ट्रिक, बाबा का ज्ञान ओपी, बाबा की ट्रिक ओपी। तो देखो भाई ये ग्राफ देखो कैसे होता है। तो देखो भाई इसके ग्राफ कैसे होता है, सब अपना कॉपी पेन निकालो, तुम्हें कसम है, और लिखो वहां पे, वहां पे लिखो, लिखो भाई नेगेटिव एक्स भाग जाओ, बचे हुए फोटो खिंचाओ। हाँ ये सब गाने फ्लैश पैड में लिख लेना। क्या है गाना बच्चा पार्टी, इसका गाना है नेगेटिव एक्स भाग जाओ, हाँ सर भाग जाओ, ठीक है सर, ठीक है सर, और, और बचे हुए, बच्चे हुए ना बोलना, बच्चे हुए नहीं, खुश हो गए सर, बच्चे हो गए सर, अरे नहीं, बचे हुए फोटो खिंचाओ, बचे हुए फोटो खिंचाओ। सर ये इतनी हिंदी क्यों लिखते हो, हमें नहीं समझ में आती। देखो भाई इसका आप सार समझो, बात का सार, सार ये है कि नेगेटिव वाले ग्राफ को एलिमिनेट करना होता है। ध्यान से सुनना, नेगेटिव वाले ग्राफ को एलिमिनेट करना होता है, और जो रिमेनिंग ग्राफ होता है, बच्चे हुए का मतलब क्या है बेटा, रिमेनिंग ग्राफ। अभी मैं अंग्रेजी में भी लिख रहा हूं, उसकी फोटो खींचनी है, और उसकी फोटो बताओ कैसे खींचनी है भैया, फोटो कैसे खींचनी है, क्योंकि गड़बड़ एक्स में हुई है। हाँ एक्स की जगह मॉड एक्स भी एक गड़बड़ है, हमेशा एक्स की जगह माइनस एक्स गड़बड़ नहीं होगा, ठीक है भाई साहब। तो देखो क्या है, आप y के अबाउट फोटो खींचोगे क्योंकि गड़बड़ x में है। तो देखो इसी को कहने का दूसरा ढंग क्या है, फॉर ऑल द अंग्रेज पीपल आउट देयर, कि भाई साहब eliminate the graph of F x, ठीक है, पहले एफ एक्स का ग्राफ दिया होगा ना, उसी में ट्रांसफॉर्मेशन कर रहे हैं। In the negative x axis होते सर, हाँ बेटा, in the negative, in the negative x axis, हाँ sir, and, and reflect the remaining graph, ठीक है sir, and reflect the remaining graph ओते सर, ओते सर, ओते सर, ओते सर, हाँ बेटा, reflect the remaining graph about Y axis. Y axis के अबाउट क्यों लिया है? क्योंकि गड़बड़ एक्स में हुई है। अब देख लो भाई, या तो आप अंग्रेजी में पढ़ लो या फिर हिंदी में येलो में पढ़ लो। नेगेटिव एक्स भाग जाओ, बचे हुए फोटो खिंचाओ, और गड़बड़ हुई है एक्स में तो किसके अबाउट फोटो खिंचाएगा रे? वाई एक्सिस के अबाउट फोटो खिंचाएगा। Sir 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 ये अगर सारे गाने मैं याद कर लूं तो सर याद करने से मैं ओपी स्टूडेंट हो जाऊंगा क्या? बिल्कुल हो जाएगा। सर ये सब चीजें याद कर लूं सर मैं भौकाली हो जाऊंगा क्या? हाँ हो जाएगा सर, लेकिन ग्राफ बनाते टाइम दिमाग बड़ा विचलित हो जाता है, फिर कुछ नहीं होगा। मेरे गाने याद कर, सिर्फ मेरे गाने याद कर, गाने याद कर लेगा, सारे ट्रांसफॉर्मेशन आ जाएंगे। कितने ट्रांसफॉर्मेशन टोटल? छह। छह के सब पार्ट्स कितने हैं? किसी में तीन पार्ट हैं, किसी में पांच पार्ट हैं, किसी में चार पार्ट हैं, किसी में दो पार्ट हैं। तो भाई साहब ठा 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 हालत खराब हो जाएगी। तो मैं जो गाने बोल रहा हूँ फ्लैश पैड में लिखते रहो। अभी इस पॉइंट पे भाई फ्लैश पॉइंट पे ये फ्लैश पैड में ये गाना लिखो और यार टाइम स्टैम्प लगाओ, बोलो हाँ सर गाना लिख लिया, ठीक है। अब यहाँ पे बच्चा पार्टी ध्यान दो। जैसे भाई साहब मैंने अगर आपसे बोला कि मेरे को ग्राफ चाहिए e की पावर मॉड x का, अब देखो भाई e की पावर मॉड x का आपको ग्राफ चाहिए, गाना देखो, गाना देखो, गाना देखो। अगर मैं बोलूं e की पावर x का ग्राफ आपको पता है, हाँ सर पता है सर। मैंने कहा देखो भाई x की जगह मॉड x रिप्लेस करो, हाँ सर। कौन सा ग्राफ आएगा बेटा? E की power mod x। Sir sir sir, हाँ सर ये जो आपने ट्रांसफॉर्मेशन सर जो पीछे बताया है ना सर, ये एक तरह से x की जगह मॉड x ही तो था। हाँ बेटा गाना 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 गाना, क्या है गाना सर? गाना तो मुझे पता है सर। हाँ सर क्या है गाना? गाना सर, अरे सर लाइन कहाँ गई सर? देखो भाई सबसे पहले करेगा e की पावर x का ग्राफ ड्रॉ, ठीक है सर, e की पावर x का पिंकी ग्राफ होता है, हाँ सर। ये किसका ग्राफ है? E की पावर x का, हाँ सर। यहाँ पे क्या है? ओरिजिन। चलो बेटा गाना गा दो, x की जगह मॉड x है, चलो बेटा डीजे वाले बाबू मुझे गाना सुना दो। तो देखो भाई क्या होने वाला है, हम बोलेंगे भैया नेगेटिव x वाले भाग जाओ। एक्चुअली मैंने नेगेटिव x भाग जाओ लिखा है, ठीक है, जबकि मुझे नेगेटिव x वाले लिख देना चाहिए, वाले, ठीक है, नेगेटिव x वाले भाग जाओ, बचे हुए फोटो खिंचाओ। तो देखो भाई साहब इसका ग्राफ नेगेटिव x वाले में कहां पे है, यहां पे ध्यान दे दो। आजा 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 ये बना दे, हाँ बन गया रे।
बन गया। अब जरा यहाँ पे बच्चा पार्टी ध्यान देना, हाँ सर ध्यान दे दो ना सर, हाँ बेटा ये पॉइंट है जीरो कॉमा वन, ठीक है। अब देखो मैंने क्या करा, नेगेटिव एक्स वाले को भगा दिया। अब बच्चों में फोटो खिंचाओ, सर हाँ बेटा, सर बचा हुआ, सर बचा हुआ है, हाँ सर किसके अबाउट, मैंने कहा एक्स में गड़बड़ हुई है, हाँ सर। अब देखो इसकी इमेज वाई एक्सिस के अबाउट, यहाँ पे शीशा है, यहाँ पे मानो शीशा लगा हुआ है, अगर यहाँ पे शीशा लगा है तो देखो ये इमेज आएगी, ओते सर ओते ओते ओते, मैंने कहा हाँ बेटा ओते ओते ओते। तो ये ध्यान दो, ये जो बेटा जो कंप्लीट ग्राफ होता है, समझ रहे हो, ये जो बेटा कंप्लीट ग्राफ होता है, ये कंप्लीट ग्राफ होता है मेरे सुंदर से बच्चों ई की पावर मॉड एक्स का, ठीक है। और वाह सर, सर लॉजिक तो सर फील करने का बहुत मन कर रहा है। हमने कहा देखो लॉजिक हम फील करा चुके हैं पहले ही कि जो वैल्यू मानो x बराबर फाइव पे क्या आएगी, e की पावर मॉड फाइव, अरे मानते हो ना, यहाँ पे ये वैल्यू क्या आ रही होगी बच्चे, ये आ रही होगी e की पावर फाइव। और देखो सिमेट्री रहेगी क्योंकि इसी के अबाउट रिफ्लेक्शन है, तो रिफ्लेक्शन में आपको प्रॉपर्टी पता है प्लेन मिरर की, इतनी दूरी पे इतनी दूरी पे भाई साहब एकदम बिल्कुल सेम सेम चीज हो रही होती है, सिमेट्री होती है ना मिरर में। हाँ सर, अब यहाँ पे ध्यान दो भाई, इसका मतलब क्या है, जैसे आप x को पुट करोगे माइनस फाइव तो ये आ जाएगा e की power mod of minus five, जो क्या होता है बेटा, जो होता है e की पावर फाइव। हाँ सर, हाँ बेटा, यहाँ पे देखो दोनों सेम आ रहे हैं इसलिए भाई ऐसा है। सर लॉजिक फील करने जाते हैं तो सर एक्स्ट्रा फीलिंग आ जाती है सर। मैंने कहा गाना याद कर ले, क्या टेंशन करता है यार, इतना गाना याद कराएगा कोई चेंजेस इसमें वेरिएशन हो ही नहीं सकता, Transformation of Graphs में हो ही नहीं सकता, तो मेरे गाने ही काफ़ी हैं, मेरे गाने ही काफ़ी हैं, सारे गाने का रट्टा लगा ले। और भाई साहब जितने गाने बताएगा ना, और बहुत आसान आसान गाने हैं, बस हर गाने पे तीन तीन चार चार सवाल बना लेगा ना, सारे गाने तेरे एकदम दिल दिमाग में एकदम घुस जाएंगे, घुस के चिल्लाएंगे, कहेंगे ओ याद हो गया। यहाँ पे ध्यान दे बच्चा पार्टी, अब यहाँ पे ध्यान दे। हाँ सर, चलो भाई एक ग्राफ और बनाते हैं, फिर वीडियो इतना ही आज का रखते हैं, नेक्स्ट टर्न पे फिर से हम Transformation of Graphs और आगे कंटिन्यू करेंगे। relation and function का एक lecture बेटा और आएगा जो कल आएगा, जिसमें हम लोग रिमेनिंग ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे और कुछ ओपी को सवाल करेंगे, ठीक है बच्चा पार्टी। अब यहाँ पे भैया ध्यान दो, हाँ कुछ होमवर्क क्वेश्चन मैंने आज डिस्कस कर लिए हैं और कुछ होमवर्क क्वेश्चन बेटा मैं कल डिस्कस करूंगा। अब यहाँ पे ध्यान दो, ठीक है सर। अब देखो भाई साहब इसी में क्या है कि कभी कभार आपको बोल दिया जाएगा कि एल एन मॉड एक्स का ग्राफ बनाओ, बेटा ये बहुत यूज होता है, बहुत यूज होता है जब लिमिट्स लिमिट्स पढ़ेंगे ना, कॉन्टिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी, भाई बहुत यूज होगा, बहुत ज्यादा यूज होगा रही। तो देखो सर कैसे बनाएगा सर, मैंने कहा देखो भाई एल एन एक्स का ग्राफ आपको पता है ही, हाँ सर हमको पता है। मैंने कहा भाई क्या करना है, मैंने कहा एक्स की जगह क्या करना है, मॉड ऑफ एक्स करना है, तो ये आ जाएगा बच्चा party L N mod x. मैंने कहा हाँ। अब यहाँ पे ध्यान दो, ग्राफ बना लो, डीजे वाले बाबू हमारा ग्राफ बना दो। तो देखो भाई इसका ग्राफ बनाते हैं, तो देखो भैया ग्राफ कैसे बनेगा। अब आपको पता है एल एन एक्स के ग्राफ के बारे में बातचीत हो रही है, ये देख लो। अरे हाँ सर ये तो एल एन एक्स है।
हाँ सर, ये पॉइंट क्या होता है सर? ये पॉइंट होता है वन कॉमा जीरो सर। सर ये कैसे पता? मैंने कहा याद करवाया है सर। सर प्रूफ कराया था? हाँ बेटा, बेटा एक्स यहाँ पे वन है, यहाँ पुट कर दो तो एल एन वन कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। अब देखो भाई साहब गाना आएगा, नेगेटिव एक्स वाले भाग जाओ। अरे सर नेगेटिव एक्स में तो कुछ है ही नहीं है, है, है ही नहीं सर। हमने कहा एक्सिस तो है, उसने कहा नहीं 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 ग्राफ होना चाहिए एफ एक्स का। मैंने कहा अरे यहाँ तो ग्राफ ही नहीं है, पहले से भाग गया है, भगौड़ा कहीं का है, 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 भाग गया। बिल्कुल सही। बचे हुए फोटो खींचो, ये जो बचे हुई चीजें इसकी भाई फोटो खींचो क्या। और हाँ गड़बड़ हुई है एक्स में तो किसके अबाउट फोटो आएगी बच्चा पार्टी? फोटो आएगी वाई के अबाउट। तो देख लो ये कुछ ऐसी फोटो आ जाएगी। और देखो सिमेट्री से बता सकते हो वन कॉमा जीरो, तो यहाँ पे बच्चा पार्टी माइनस वन कॉमा जीरो का। सर सर सर, हाँ बेटा सर सर सर, हाँ सर, हाँ सर, सर ये जो है ना सर ये दोनों पार्ट आंसर है क्या सर? हाँ बेटा दोनों पार्ट आंसर है, जो फाइनली बचता है वो पूरा का पूरा आंसर होता है। ठीक है बच्चा पार्टी, हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर, हाँ। अब यहाँ पे ध्यान दे देना बच्चा पार्टी, ये ग्राफ है L N of mod x का। हम्म, हाँ बेटा ये पूरा का पूरा ये जो दोनों पार्ट है ना, ये दोनों L N of mod x का ग्राफ है, ये complete graph L N mod x का है। ठीक है भाई साहब, हाँ सर, ठीक है भाई साहब, हाँ सर। तो देखो भाई साहब यहाँ पे आज मैंने देखो थोड़ी बहुत आपको फील दी है, थोड़ी सी फील मैं बचा के रख रहा हूँ जो मैं नेक्स्ट टर्म्स में दूंगा। ठीक है भाई, तो देखो एक बार मैं आपको अगर समरी करा दूं तो देखो समरी क्या है, आपको ध्यान रखनी है कि भाई सबसे पहले हम लोगों ने क्या करा, रेंज निकाली। ठीक है, इसमें बहुत अच्छे अच्छे सवाल करे, अगर आपको समझ में आ गया तो बोल देना हाँ सर समझ में आ गया। इसके बाद में some graphs to be remembered, ये बच्चा एक सारे ग्राफ आपको एज इट इज याद करने हैं। नेक्स्ट टर्न पे इन सबके मैं ट्रांसफॉर्मेशन कराऊंगा। इसके बाद में भाई साहब ट्रांसफॉर्मेशन के कुछ लॉजिक बताया मैंने, आपको प्रूफ भी समझाने की कोशिश करी, लेकिन आप प्रूफ समझ में आ गया तो बेटा बहुत अच्छे, नहीं समझ में आया तो बेटा और भी ज़्यादा अच्छे, तो और भी ज़्यादा अच्छे। आपको देखो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मेरे गाने आने वाले हैं। फिलहाल मैं आपको मौका दे रहा हूँ कि आज का ग्रा-, आज का देखो लेक्चर आप आराम से टू एक्स में भी कुछ लोग देख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि कुछ लोग को बहुत सारी चीज़ें आती होंगी। तो बस ये जो मेरे गाने हैं इनको भाई याद कर लो। नेक्स्ट टर्न जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें रिमेनिंग ट्रांसफॉर्मेशन हम कवर करेंगे और साथ में कुछ अच्छे सवाल भी करेंगे। ठीक है बच्चों, so love you, bye bye, जय बाबा की।